चलिए शुरू करते हैं कोशिका विज्ञान से, कैटोलॉजी से। इसी तरह धीरे धीरे आपका बायोलॉजी का मानव शरीर से संबंधित, जो कि मानव रोग से संबंधित, मानव के शरीर में कितनी हड्डियां होती है, क्या क्या होती है, वो भी करवा दूंगा। अभी पादप जगत में जिसमें से हम कोशिका विज्ञान पढ़ने जा रहे हैं, कैटोलॉजी। तो चलिए ख़त्म करते हैं। कोशिका विज्ञान बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत सवाल आता है। और एक फिजिक्स का mock test चल रहा है जो कि द रिमाइंडर बुक है, जिसमें ऑनलाइन में पढ़ा चुका हूँ, उसी का mock test चल रहा है, तो ज़रूर दीजिएगा। आप वीडियो डाला हुआ है, ज़रूर से ज़रूर फॉलो करेंगे। तो चलिएगा, पहला क्वेश्चन आप ध्यान से पढ़ेंगे और इस पर नो डिस्कशन नो चर्चा, सिर्फ mock test दे रहे हैं तो mock test देंगे, क्योंकि बायोलॉजी को ऑनलाइन में पढ़ा चुके हैं। तो कोशिका सेल नाम किस जीव वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम दिया था? तो और कोई नहीं, option number C Robert Hooke दिए थे। जो ऑप्शन नंबर सी लगाएंगे वो सही लगाएंगे। दूसरा प्रश्न है कि कौन सी रचना जंतु कोशिका को वनस्पति कोशिका से विभेदित करती है, मतलब अलग करती है। तो इस ऑप्शन के हिसाब से देखिए माइटोकॉन्ड्रिया नहीं करेगी, दोनों में होता है। तो ऑप्शन नंबर डी जो देख रहे हैं वो सही लगाएंगे, सेंट्रीओल जो होता है ये विभेदित करता है, याद रखिएगा, जंतु कोशिका से वनस्पति कोशिका में। ठीक है, चलिएगा तीसरा प्रश्न है कि कोशिका का ऊर्जा गृह, कोशिका का अगर पूछे ऊर्जा गृह कौन होता है बताइएगा, मतलब पावर हाउस किसे कहा जाता है, तो हम बहुत अच्छे से जानते हैं माइटोकॉन्ड्रिया को कहते हैं। किसे कहते हैं? माइटोकॉन्ड्रिया को। तो ये कोशिका का ऊर्जा गृह कहिए या पावर हाउस किसे कहेंगे, तो हम कहेंगे सेल का पावर हाउस कौन है, तो माइटोकॉन्ड्रिया। ठीक है, चौथे प्रश्न की बात करते हैं। चौथा प्रश्न है कि कोशिका में प्रोटीन संश्लेषण कहाँ होता है? तो कोशिका में प्रोटीन संश्लेषण की बात करेगा तो कहाँ बताइएगा, तो ऑप्शन नंबर बी राइबोसोम में बताएंगे। किसमें बताएंगे? राइबोसोम में बताइएगा। ये आंसर हो गए ऑप्शन नंबर बी। पांचवा प्रश्न का जवाब दीजिएगा कि निम्नलिखित में कौन सबसे बड़ा कोशिकांक है? तो सबसे बड़ा कोशिकांक कौन है बता सकते हैं? पांचवा प्रश्न का जवाब देंगे तो हम अच्छे से जवाब देंगे ऑप्शन नंबर सी प्लास्टिड। क्या है? प्लास्टिड, याद रखिए प्लास्टिड बोला जाता है। छठा प्रश्न है पादप कोशिकाओं का सबसे बाहरी आवरण कहलाता है। तो देखिए पादप कोशिका मतलब पौधे का जो सेल होता है वो उसकी बाहरी आवरण को क्या कहते हैं बता सकते हैं? तो हम अच्छे से बता सकते हैं, उसे भित्ति कहेंगे। क्या मैंने सही बोला? कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो यस, मैंने कोशिका भित्ति जो बोला वो सही बोला, क्योंकि इसकी बाहरी आवरण को ही कोशिका भित्ति कहते हैं। सातवां प्रश्न, कोशिका द्रव में उपस्थित महीन, देखिए कोशिका द्रव में उपस्थित महीन शाखित झिल्लीदार अनियमित नालिकाओं का घना जाल कहलाता क्या है? तो देखिए माइटोकॉन्ड्रिया तो नहीं कहलाएगा, राइबोसोम ये सब नहीं कहलाएगा, ऑप्शन नंबर डी ही कहलाएगा, क्योंकि अंतःप्रायद्रव्यीय जालिका होता है। और ये अंतःप्रायद्रव्यीय जालिका जैसे जालिका शब्द आए तो उसमें ये झिल्लीदार ही होगा ना, घना जाल किसमें होगा? जालिका में ही होगा। बस इतना टिक लगा दीजिएगा। देखिए अवर्णिक लवक मतलब ल्यूकोप्लास्ट, ठीक है, मुख्यतः पाए जाते हैं, किसमें पाए जाते हैं? अवर्णिक। लवक जो होते हैं वो बताइए किसमें पाए जाते हैं? तो आठवें प्रश्न का जवाब आप दे रहे होंगे ऑप्शन नंबर ए, जड़ों की कोशिकाओं में पाए जाते हैं। हाँ, जड़ों की रूट में, रूट सेल में पाया जाता है, तो याद हो गया होगा, कोई दिक्कत नहीं। चलिएगा नौवां प्रश्न। नौवां प्रश्न है कि फूलों और बीजों को विभिन्न प्रकार के आकर्षण रंग प्रदान करता है। तो विभिन्न प्रकार के आकर्षण रंग प्रदान करता है, तो नौवां प्रश्न का ऑप्शन नंबर बी होगा, क्रोमोप्लास्ट में होगा। किसमें होगा? क्रोमोप्लास्ट में। तो याद हो गया, फूल और बीजों के बीजों को अगर विभिन्न प्रकार के आकर्षण रंग प्राप्त करते हैं तो उसे क्या कहेंगे? तो ऑप्शन नंबर बी क्रोमोप्लास्ट कहेंगे। ठीक है, दसवां प्रश्न है, पत्तियों को हरा रंग प्रदान करता है, कौन प्रदान करेगा? तो हम बहुत अच्छे से जानते हैं, क्लोरोप्लास्ट करेगा। और क्या करेगा? ऑप्शन नंबर बी, दसवां प्रश्न का ऑप्शन नंबर बी जो लगाएंगे वो सही लगाएंगे। चलिएगा ग्यारहवां प्रश्न का बताइएगा, कोशिका की आत्महत्या की थैली कहलाता है। तो देखिए कोशिका मतलब सेल का आत्महत्या की थैली कौन कहलाएगा? देखिए पावर हाउस कहलाता है माइटोकॉन्ड्रिया, जिसमें है नहीं, तो आत्महत्या की थैली क्या कहलाएगा बताइएगा। तो हम बताएंगे, ग्यारहवां प्रश्न का जवाब देंगे, लाइसोसोम को कहते हैं। किसे कहते हैं? लाइसोसोम को। चलिए ये सब मैं कम्युनिटी पोस्ट में भी क्वेश्चन करवा चुका हूँ। किसकी उपस्थिति के कारण किसी पादप कोशिका और पशु कोशिका में अंतर पाया जाता है बताइएगा। किसकी उपस्थिति के कारण किसी पादप कोशिका मतलब पौधे कोशिका और पशु मतलब जंतु कोशिका में अंतर पाया जाता है? तो याद रखेंगे ऑप्शन नंबर बी, कोशिका भित्ति के कारण ही तो पाया जाता है। पादप में कोशिका भित्ति होते हैं और जंतु में नहीं होते हैं, है ना। तो याद रखिएगा बारहवां प्रश्न का ऑप्शन नंबर बी जो लगाए वो सही लगाए। तेरहवां प्रश्न की बात करते हैं। तेरहवां प्रश्न है कि क्या है, गोल्जी काय का प्रमुख कार्य है। तो गोल्जी काय का प्रमुख कार्य क्या है बता सकते हैं? तो बताइएगा जरूर। तो बहुत अच्छे से सिंपल जवाब है तेरहवां प्रश्न का ऑप्शन नंबर डी, स्रवित करते हैं। याद रखिएगा गोल्जी गाय का जो है गोल्जी काय, काय बोला जाता है, गोल्जी काय बोला जाता है, इसका प्रमुख कार्य है स्रवित करना। ठीक है, तेरहवां प्रश्न का ऑप्शन नंबर डी जो लगाए वो सही लगाए। चौदहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सा कोशिकांग, कोशिकांग मतलब डीएनए रखता है? कौन सा कोशिकांग जो है डीएनए रखता है? तो हम बताएंगे डीएनए के मामले में अगर बात करेंगे तो ऑप्शन नंबर डी माइटोकॉन्ड्रिया को याद करेंगे, क्योंकि यही रखता है। ठीक है, डीएनए रखता है, याद रखिएगा। चलिएगा, प्रोटीन कौन रखता है बताइएगा जरूर कमेंट बॉक्स में। पंद्रहवां प्रश्न है, कोशिका भित्ति मतलब सेल वॉल होती है, तो कोशिका भित्ति जो होती है कैसी होती है बताएंगे। पंद्रहवां प्रश्न का ऑप्शन नंबर ए, परागम्य होते हैं। कैसे होते हैं? परागम्य होते हैं, परागम्य होते हैं कोशिका भित्ति। चलिएगा आगे सवाल है सोलहवां प्रश्न, माइटोकॉन्ड्रिया का भीतरी वलन कहलाता है। तो माइटोकॉन्ड्रिया का भीतरी वलन मतलब अंदर की बात हो रही है, आंतरिक वलन की बात हो रही है, कहलाता है, क्या कहलाता है बताइएगा।
क्या होता है? क्रिस्टी। क्या कहलाएगा? क्रिस्टी। चलिए सत्रहवां प्रश्न है, माइटोकॉन्ड्रिया निम्न में से किस में अनुपस्थित होता है? माइटोकॉन्ड्रिया किसमें अनुपस्थित होता है, मतलब उसमें नहीं है, एब्सेंट है उसमें, बताइएगा। तो सत्रहवां प्रश्न का ऑप्शन नंबर सी बैक्टीरिया में अनुपस्थित होता है, ये जरूर ध्यान रखिएगा। ईस्ट और कवक इस समय मिल जाएगा, हरे शैवाल में मिल जाएगा, लेकिन बैक्टीरिया में नहीं। जीवद्रव जिसे पोटो, प्रोटोप्लाज्मा बोलते हैं, जीवद्रव को प्रोटोप्लाज्मा बोलते हैं, शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया था बताइएगा। जीवद्रव का शब्द जो है वो सर्वप्रथम किसने जो है बताया था? बी पुरकिंजे ने, पुरकिंजे, ऐसे पुरकिंजे बोला जाता है इनको, ठीक है। चलिए आगे चलें, अठारहवां प्रश्न का जवाब दे चुके हैं आप भी। चलिए उन्नीसवां प्रश्न का जवाब दीजिए। जीवद्रव जीवन, जीवद्रव जिसे प्रोटोप्लाज्मा बोलते हैं, जीवन का भौतिक आधार है, यह किसका कथन है बताइएगा। जीव द्रव जो है जीवन का भौतिक आधार है, यह कहने वाले कौन व्यक्ति हैं बता सकते हैं? तो हाँ बता सकते हैं। उन्नीसवां प्रश्न का ऑप्शन नंबर सी कौन है? हैक्सेल, हैक्सेल जी हैं, हैक्सेल जी, ठीक है। चलिएगा, हैक्सेल ऐसे बोलते हैं, हैक्सेल बोला जाता है इनको। डीएनए हेलिक्स, डीएनए हेलिक्स का प्रारूप मतलब मॉडल प्रस्तुत किया, कौन किया था बताइएगा। डीएनए का हेलिक्स जो प्रारूप होता है, मॉडल जो है, किसने प्रस्तुत किया था? तो ऑप्शन नंबर बी वाटसन और क्रिक ने किया था। कौन? वाटसन और क्रिक किए थे। चलिएगा 21 क्वेश्चन नंबर, कोशिका की क्रियात्मक गतिविधियाँ नियंत्रित होती है, किसमें नियंत्रित होती है बताइएगा। तो हम ऑप्शन नंबर डी केंद्रक द्वारा होता है, बस इतना ध्यान रखेंगे। चलिएगा बाईसवां प्रश्न का बताइए, गुणसूत्र क्रोमोसोम शब्द प्रदान किया गया, तो बताएँगे गुणसूत्र जो है जिसे गुणसूत्र बोलते हैं, जिसे इंग्लिश में क्रोमोसोम बोलते हैं, शब्द प्रदान किया, कौन बताया ये बात? तो ऑप्शन नंबर बी कौन थे? वाल्डेयर थे। वाल्टेयर कहीं कहीं दे देता है, याद रखिए वाल्डेयर हैं। चलिएगा 23 क्वेश्चन नंबर, अंतःप्रद्रव्य जालक की खोज की किसने की बताइएगा। तो हम बताएँगे option number B Porter, Porter ऐसे बोलते हैं, पोर्टर, ठीक है, पोर्टर ने की थी। कौन किए थे? पोर्टर ने की थी। आगे 24 क्वेश्चन नंबर, इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी की खोज बताइएगा कौन किया था? इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी की खोज की किसने की बताइएगा। तो ऑप्शन नंबर ए नॉल और रसकाल, रसका ने की थी।
चलिएगा 25 क्वेश्चन नंबर, वास्तविक केंद्रक किसमें अनुपस्थित होता है? वास्तविक जो केंद्रक होता है किसमें अनुपस्थित होता है, एब्सेंट होता है? तो ऑप्शन नंबर ए जीवाणु में अनुपस्थित होता है, बैक्टीरिया में, याद रखिएगा। चलिएगा 26 क्वेश्चन नंबर, सर्वाधिक संख्या टू एन, टू एन में गुणसूत्र पाए जाते हैं, किसमें पाए जाते हैं सबसे ज़्यादा बताइएगा? सर्वाधिक संख्या में गुणसूत्र, तो आपको जिसमें उटपटांग शब्द लग रहा होगा ये ऑप्शन नंबर डी, वही इसमें सबसे ज़्यादा पाया जाता है। तो ओफी, ओफियो ग्लोसम में, ओफियोग्लोसम में जो है सबसे ज़्यादा गुणसूत्र पाए जाते हैं, याद रखिएगा। और गुणसूत्र पे मैंने वीडियो बना चुका हूँ, जाके देख सकते हैं ऑनलाइन में, ठीक है। 27 क्वेश्चन नंबर, जीवन की भौतिक आधार है, जीवन का भौतिक आधार क्या है? प्रोटोप्लाज्मा है, जीव द्रव है, याद रखिएगा। अभी जस्ट पढ़े, बोले भी हैं आदमी, है ना, ठीक है। कौन वैज्ञानिक बोला था बताइए तो, अभी जस्ट mock test में दिए हैं आप। चलिएगा 28 क्वेश्चन नंबर, निम्नलिखित में सबसे छोटी कोशिका जो है कौन है, मतलब सबसे छोटी सेल कौन है बता सकते हैं? तो ऑप्शन नंबर ए माइकोप्लाज्मा सबसे छोटा सेल है, याद रखिएगा। तो ये क्लियर हो। स्वास्थ्य एवं पोषण से, मतलब हेल्थ और न्यूट्रिशन से, ये सवाल तो निश्चित है कि आपका कोई भी एग्जाम देने जा रहे हैं, या एलपी का एग्जाम हो या किसी भी चीज़ का। और याद रखिएगा जल्द ही आपके लिए एलपी का जो कि एग्जाम अभी तक जितने भी पूछे गए हैं आज तक के, वो सारा एक वन लाइनर सार संग्रह में ला रहा हूँ महामैराथन के रूप में। पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन क्या है? तो पहला क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ मानव शरीर में ईंधन का कार्य करता है? बताइएगा, निम्नलिखित में कौन सा ऐसा पदार्थ है जो कि मानव शरीर में ईंधन का कार्य करता है? बहुत अच्छे से जानते हैं, ईंधन का कार्य जैसे ही लगे ऑप्शन नंबर सी कार्बोहाइड्रेट, जो ऑप्शन नंबर सी लगाएंगे वो सही लगाएंगे। कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि कितना नंबर। चलिएगा दूसरा प्रश्न है, कैप्सूल का आवरण बना होता है, कैप्सूल का जो कवर देखते हैं उसे आवरण बोलते हैं, है ना, तो बना होता है कैसे, किससे बना होता है बता सकते हैं? तो तीसरा प्रश्न की बात करते हैं, जिस क्वेश्चन में आपको डाउट लगे कमेंट बॉक्स में जरूर करिएगा, मैं उसका जवाब दूंगा। अगर आप सही बताएंगे तो मैं सही बोलूंगा, गलत होगा तो मैं उसका जवाब भी दूंगा कि गलत कहाँ पे आप बता रहे हैं, या मैं गलत बताऊंगा तो मैं भी बताऊंगा कि हाँ इस पे मिस्टेक हो चुका है, लेकिन आपको सही मार्ग दिया जाएगा। तीसरा प्रश्न है कि शहद का प्रमुख घटक है, तो शहद का अगर प्रमुख घटक पूछा जाए तो आप जवाब दीजिए क्या होगा, तो ऑप्शन नंबर डी क्या होगा, फ्रक्टोज। क्या होंगे, फ्रक्टोज होंगे। चलिएगा चौथे प्रश्न की बात करते हैं। चौथा प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन सी शर्करा तत्काल ऊर्जा प्रदान करती है? तत्काल ऊर्जा मतलब तुरंत ऊर्जा प्रदान करती है, कौन करता है बताइएगा, कौन सा शर्करा है जो कि तत्काल ऊर्जा प्रदान, प्रदान करती है, मतलब एनर्जी देता है, बताइएगा। चौथे प्रश्न का ग्लूकोज है, ग्लूकोज ही शर्करा है जो कि तुरंत आपके बॉडी में एनर्जी देगा। चलिए ये हो गए। चलते ही पांचवा प्रश्न। पांचवा प्रश्न है कि एथलीट को निम्न में से किससे जल्दी और ज़्यादा ऊर्जा मिलता है? अब देखिए एथलीट जो खिलाड़ी होते हैं उन्हें जल्दी और ज़्यादा ऊर्जा मिलता है, किससे मिलता है, क्या लेने से? तो हम बताएंगे पांचवा प्रश्न का option number D carbohydrate. Carbohydrate लेगा तुरंत एनर्जी मिलता है, है ना, आप अच्छे से जानते हैं, पढ़े भी हैं। छठे प्रश्न की बात करते हैं तो प्रोटीन बनने के लिए कितने एनिमी, एनिमो अम्ल आवश्यक होता है, बताइएगा। प्रोटीन बनने के लिए कितने एनिमो अम्ल आवश्यक होते हैं, इंपॉर्टेंट होते हैं, बताइएगा, बताइएगा। तो हम बताएंगे छठे प्रश्न का ऑप्शन नंबर सी जो लगाएंगे बीस, बीस एनिमो अम्ल आवश्यक होते हैं। तो जो छठे प्रश्न का सी लगाए वो सही लगाए। सातवां प्रश्न का जवाब देंगे। सातवां प्रश्न है शरीर में ऊतकों का निर्माण किससे होता है, बताइएगा जल्दी, फटाफट जवाब देंगे। सातवां प्रश्न का जवाब ऑप्शन नंबर ए प्रोटीन जो लगाए वो सही लगाए। चलिएगा आठवां प्रश्न की बात करते हैं, एंजाइम मूल रूप से क्या है, बताइएगा, इस ऑप्शन का जवाब दीजिएगा। आठवां प्रश्न का जवाब जो ऑप्शन नंबर बी दिए प्रोटीन वो सही दिए। चलिए नौवां प्रश्न, जैविक सिस्टम में रासायनिक क्रिया की प्रक्रिया को तेज करने में उत्तरदायी पदार्थ कौन सा है, बताइएगा। मतलब जैविक जो सिस्टम होते हैं में रासायनिक क्रिया की प्रक्रिया को तेज करने में उत्तरदायी पदार्थ का नाम बताएंगे। तो नौवां प्रश्न का ऑप्शन नंबर सी एंजाइम होता है। सही बात है, रासायनिक क्रिया को प्रक्रिया में तेज करना है तो एंजाइम की आवश्यकता होती है, उत्तरदायी होता है, एंजाइम उत्तरदायी होता है। चलिए दसवां प्रश्न, सोयाबीन में प्रोटीन का प्रतिशत होता है, तो सोयाबीन में प्रोटीन का प्रतिशत बताएंगे। चलिए इसका जवाब दे दिए होंगे ऑप्शन नंबर ए 42%। चलिए आगे चलते हैं। इलेवन क्वेश्चन, किसमें प्रोटीन नहीं पाया जाता है? इस ऑप्शन के हिसाब से बताइए किसमें प्रोटीन नहीं पाया जाता है। चलिए ऑप्शन नंबर सी चावल जो लगाए होंगे वो सही लगाए होंगे, इसमें प्रोटीन नहीं पाया जाता है, कार्बोहाइड्रेट मिलेगा आपको। चलिए आगे बारहवां प्रश्न, निम्नलिखित में से किसमें प्रोटीन का सबसे अधिक स्रोत पाया जाता है? किसमें सबसे अधिक स्रोत पाया जाता है प्रोटीन का, बताइएगा। तो बारहवां प्रश्न का जो ऑप्शन नंबर डी दिए सोयाबीन 42% पाया जाता है, याद रखिएगा प्रोटीन। चलिए तेरहवां प्रश्न आपके सामने, मानव शरीर में वसा जमा होती है, तो वसा कहाँ जमी होती है बताइएगा इस चार ऑप्शन के हिसाब से। तो जिन्होंने तेरहवां प्रश्न का ऑप्शन नंबर बी दिए वसा उत्तक में, वसा टिश्यू में, वो सही जवाब दिए। चलिएगा फोर्टीन प्रश्न, निम्न, निम्नांकित भोजन में से किससे प्रति ग्राम सर्वाधिक ऊर्जा प्राप्त होती है? मतलब सर्वाधिक ऊर्जा प्राप्त होती है किससे होती है बताइएगा।
चौदहवां प्रश्न का ऑप्शन नंबर बी वसा से प्राप्त होता है, याद रखिएगा प्रति ग्राम सर्वाधिक ऊर्जा अगर प्राप्त होती है तो वसा से। पंद्रहवां प्रश्न है आपके सामने, विटामिन शब्द किससे, मतलब किसने प्रतिपादित किया, सॉरी किससे हो गया था, क्षमा चाहेंगे। विटामिन शब्द किसने प्रतिपादित किया, उनका नाम बताएंगे। तो पंद्रहवां प्रश्न का आंसर का जवाब जो दिए, क्या दिए, शी फंक, वो सही जवाब दिए। यहाँ पे फंक है, पंख कभी कभी दे देता है, याद रखिएगा, तो फंक होंगे। चलेगा सोलहवां प्रश्न, सोलहवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे रक्षात्मक पदार्थ कहा जाता है, बताइए। मतलब सुरक्षा के लिए कहा जाता है, सुरक्षा पदार्थ कहा जाता है, हमारी रक्षा करता है, वो पदार्थ का नाम बताएं। तो सोलहवां प्रश्न का option number A vitamin, vitamin ही तो है, हमारा रक्षा करता है। सत्रहवां प्रश्न, गाजर किस विटामिन का समृद्ध हो, समृद्ध स्रोत है, कौन सा विटामिन पाया जाता है गाजर में, बताएंगे। तो हाँ option number A vitamin A पाया जाता है, याद रखिएगा विटामिन ए पाया जाता है किसमें, गाजर में। चलिए आगे बढ़ते हैं। अठारहवां प्रश्न, मानव शरीर में विटामिन ए संचित रहता है, बताएंगे इस चार ऑप्शन के हिसाब से कौन सा आंसर होगा। अठारहवां प्रश्न का ऑप्शन नंबर ए यकृत, मतलब लीवर में, याद रखिएगा लीवर में यकृत थी, लीवर को ही यकृत कहा जाता है। आगे सवाल है उन्नीसवां प्रश्न, रतौंधी का मुख्य कारण किस विटामिन की कमी है? मतलब कहने का मतलब है कि रतौंधी का मुख्य कारण जो है किस विटामिन की कमी है, कौन सी विटामिन की कमी से होता है बताइएगा रतौंधी। तो हाँ उन्नीसवां प्रश्न का option number A vitamin A लगाए होंगे। बीसवां प्रश्न है थायमीन है, तो थायमीन बताइएगा क्या होगा आंसर इसका। चलेंगे बीसवां प्रश्न का जवाब देंगे। तो जिन्होंने बीसवां प्रश्न का ऑप्शन नंबर डी दिए विटामिन बी वन, वो सही जवाब दिए। चलिए आगे बढ़ते हैं। इक्कीसवां प्रश्न की बात करते हैं, जिस विटामिन में कोबाल्ट होता है वह है क्या है बताइएगा। जिस विटामिन में कोबाल्ट होता है वह है क्या है, 21 का ऑप्शन नंबर डी विटामिन 12 है, विटामिन बी ट्वेल्व कहा जाता है, याद रखिएगा। तो जिस विटामिन में कोबाल्ट होता है वह विटामिन 12 होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। बाईसवां प्रश्न की बात करते हैं, विटामिन सी का सबसे उत्तम स्रोत है बताएंगे। तो विटामिन सी का सबसे उत्तम स्रोत कौन सा है, तो बाईसवां प्रश्न का जवाब देंगे ऑप्शन नंबर सी आंवला। ठीक है, विटामिन सी का सबसे उत्तम स्रोत आंवला है। प्रश्न तेईसवां प्रश्न है, विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है बताइएगा। विटामिन सी का रासायनिक नाम आप पढ़ चुके हैं, स्पेशली मैं विटामिन का वीडियो भी बना चुका हूं। तो तेईसवां प्रश्न का आंसर का जवाब जो ऑप्शन नंबर बी देंगे एस्कॉर्बिक अम्ल, वो सही जवाब देंगे। चौबीसवां प्रश्न, दांतों से खून का गिरना किस विटामिन की कमी के कारण होता है, बताइएगा। चार ऑप्शन हम बहुत अच्छे से जानते हैं, विटामिन सी की कमी से होता है। जो ऑप्शन नंबर सी लगाए वो सही लगाए, विटामिन सी, याद रखिएगा 24 का। आगे चलेंगे 25 क्वेश्चन नंबर, मछलियों के यकृत मतलब लीवर के तेल में किसकी प्रचुरता होती है? मतलब मछलियों के यकृत में जो है तेल होता है, उसमें क्या मिला हुआ होता है, कौन सी विटामिन होती है? यही तो जवाब है आपसे पूछ रहा है। तो option number C vitamin D. 25 प्रश्न का ऑप्शन नंबर सी जो लगाए वो सही लगाए होंगे 100%। चलिएगा 26 क्वेश्चन नंबर, विटामिन ई का रासायनिक नाम बताइएगा। चार ऑप्शन है विटामिन, तो option number D tocopherol, option number D tocopherol होता है। 26 का answer option number D tocopherol, ferrol बोला जाता है, ठीक है। चलिएगा 27 क्वेश्चन नंबर, मानव शरीर में रक्त का थक्का किस विटामिन से बनता है? तो रक्त का थक्का किस विटामिन से बनता है? तो हम जैसे ही थक्का की बात होगी के टिक लगा के आगे बढ़ जाएगा। क्या मैंने सही बोला? एकदम आप सही लगाइएगा 27 का, तो ये होगा विटामिन के, क्योंकि रक्त का थक्का बनाना विटामिन के के कारण होता है। चलिएगा आगे बढ़े, आगे बढ़े। Twenty eight, twenty eight question number, दांतों में निम्नलिखित में क्या होता है? तो दांतों में क्या होता है बता सकते हैं? तो हम जानते हैं, बहुत अच्छे से जानते हैं। ऑप्शन नंबर बी कैल्शियम। आगे चलेंगे 29, हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए निम्न में कौन सा खनिज आवश्यक है? कौन सा खनिज आवश्यक है बताएंगे। ऑप्शन नंबर सी पोटाशियम आवश्यक है। हृदय की धड़कन को नियंत्रित करना, हृदय मतलब हार्ट का धड़कन जो होता है, धक धक जो करता है, उसको नियंत्रित करने का काम करता है, तो वो कौन करता है, कौन सा खनिज? पोटाशियम करता है। तीसवां प्रश्न, तीसवां प्रश्न है सागरी खरपतवार। सागरी जो समुद्र में, ये जो सागरी जो पानी उनी जहाँ है, सागर जहाँ है, समुद्र है, तो सागरी खरपतवार किसका महत्वपूर्ण स्रोत है? ये चार ऑप्शन का जवाब दीजिए। तो ऑप्शन नंबर डी आयोडीन। जैसे ही खरपतवार का शब्द आए और सागरी से जुड़ा हो, समुद्र से जुड़ा हो, तो समझ जाइए आयोडीन होगा, उसमें नमक होगा, है ना। 31 क्वेश्चन नंबर, मानव शरीर में औसतन ऑक्सीजन का तत्व कितना प्रतिशत होता है? बताइए। मानव शरीर में औसतन माना गया है कि ऑक्सीजन जो होता है हमारे शरीर में कितना प्रतिशत? ऑप्शन नंबर डी 65%। यहाँ पे 70 भी होता तो वो भी सही होता, क्योंकि 65 से 70 अनुमान लगाया गया है, याद रखिएगा।
चलिएगा थर्टी टू क्वेश्चन नंबर, पालक के पत्तों में किसकी मात्रा सबसे अधिक होती है? पालक के पत्तों में बताइएगा। थर्टी टू का आंसर का जवाब देंगे जल्दी फटाफट। तो ऑप्शन नंबर बी आयरन, ठीक है, लोहा होता है। थर्टी थर्टी थ्री मतलब तैंतीसवां क्वेश्चन, किसमें भरपूर लौह तत्व पाया जाता है? किसमें भरपूर लौह तत्व पाए जाते हैं? तैंतीसवां प्रश्न का ऑप्शन नंबर सी हरी सब्जियां, याद रखिएगा हरी सब्जियां। थर्टी फोर क्वेश्चन नंबर, निम्नलिखित की कमी से एनीमिया रोग होता है, तो किसकी कमी से एनीमिया रोग होता है? थर्टी फोर का आंसर का जवाब दीजिएगा। तो यस, जो ऑप्शन नंबर सी लगाएंगे, आयरन की कमी से होता है, लोहे की कमी से होता है, याद रखिएगा। चलिएगा थर्टी फाइव क्वेश्चन नंबर, टाइफाइड से शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो ये सब पढ़ा चुका हूं मैं। तो थर्टी फाइव का टाइफाइड से जो है हमारा शरीर का जो है कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो हम जानते हैं आंत प्रभावित होगा और क्या होगा, है ना, सही मैंने बोला? यस, जोश और एनर्जी के साथ लगाइएगा ऑप्शन नंबर सी। चलेंगे थर्टी सिक्स क्वेश्चन नंबर का जवाब दीजिएगा। पेचिस रोग के लिए उत्तरदायी प्रोटोजोआ बताइएगा, कौन सा प्रोटोजोआ होगा पेचिस रोग के लिए उत्तरदायी माना जाता है? तो थर्टी सिक्स का option number A anti amoeba, याद रखेंगे। चलेगा सैंतीसवां प्रश्न, हैजा का क्या कारण है? इस चार ऑप्शन के हिसाब से जवाब दीजिए फटाफट। तो ऑप्शन नंबर ए जीवाणु बैक्टीरिया। अड़तीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से किसके जांच के लिए E L I S A test किया जाता है? E L I S A ऐसे ही याद करिएगा, ठीक है, एलिशा नहीं याद करिएगा, ऐसे E L I S A याद करिएगा तो ज़्यादा याद रहेगा, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर डी एड्स के लिए ये किया जाता है जांच, ठीक है, याद रखिएगा। क्लियर हो गया, अड़तीसवां प्रश्न का डी हो गया। चलिए उनचालीसवां प्रश्न, एवियन इन्फ्लुएंजा जिसे बर्ड फ्लू बोला जाता है, विषाणु को निम्नलिखित में से निरूपित किया जाता है, कैसे निरूपित किया जाता है? Option number D H five N one से, एच फाइव एन वन से निरूपित किया जाता है। ये विषाणु है बर्ड फ्लू, याद रखिएगा। उसका पूरा नाम एवियन इन्फ्लुएंजा बोला जाता है। चालीसवां प्रश्न, निम्नलिखित में से किसकी कमी से दंत क्षय होता है? किसकी कमी से दंत क्षय हो जाते हैं बताइएगा। चालीसवां प्रश्न ऑप्शन नंबर सी फ्लूओरिन से हो जाते हैं, ठीक है, दंत क्षय हो जाते हैं। आगे चलेंगे फोर्टी वन, गुर्दा पथरी, गुर्दा मतलब किडनी को कहते हैं, याद रखिएगा, और जिगर लिवर को कहते हैं, मतलब यकृत को कहते हैं। तो गुर्दा पथरी, जो गुर्दा में पथरी होता है, का पता लगाने के लिए किस प्रतिबिंबी यंत्र का प्रयोग लाया जाता है? सॉरी, ठीक है, कौन सा प्रतिबिंब, प्रतिबिंब यंत्र है, कौन सा उपकरण है ये बताइए, लाया जाता है पथरी को चेक करने के लिए, पता लगाने के लिए, बताएंगे।
तो अल्ट्रासाउंड का नाम सुने, एकदम सुने होंगे। ऑप्शन नंबर सी जो लगाएंगे वो सही लगाएंगे। 42 क्वेश्चन नंबर ध्यान से देखेंगे, निम्नलिखित में से किस भारी धातु की विषाक्त जो है, विषाक्तता मतलब विष वाला जो है, यकृत सिरोसिस पैदा करती है, किसके कारण होता है ये बताइएगा। यकृत सिरोसिस पैदा होती है मतलब विषाक्तता जो है, विषाक्तता जो होते हैं यकृत सिरोसिस पैदा करते हैं, कौन सी भारी धातु, उसका नाम बताएंगे। तो हम बताएंगे 42 का आंसर का जवाब जो ऑप्शन नंबर ए लगाएंगे कॉपर, वो सही लगाएंगे, ठीक है। 43 क्वेश्चन नंबर का जवाब देंगे, मानव शरीर में रक्त का अपर्याप्त आपूर्ति को कहते हैं, क्या कहते हैं ये बताइएगा। मानव शरीर के रक्त से संबंधित सवाल है ये। तो 43 का आंसर का जवाब ऑप्शन नंबर ए इस्कीमिया कहा जाता है। क्या कहते हैं? इस्कीमिया कहते हैं, जिसमें अगर ब्लड में आपूर्ति नहीं हो, ठीक है, याद रखिएगा। चलिएगा 44 क्वेश्चन नंबर, टाइफाइड पैदा किया जाता है, टाइफाइड कैसे पैदा हो जाता है बताइएगा। तो टाइफाइड तो हम जानते हैं कि प्रभावित करता है हमारे आंत को प्रभावित करता है। ऑप्शन नंबर डी जो लगाएंगे वो सही लगाएंगे, सल्मो, सल्मोनेला टाइफी द्वारा होता है, बस इतना ध्यान रखेंगे। चलिएगा 45 क्वेश्चन नंबर, बीसीजी प्रतिरक्षण होता है, तो बी याद रखिए बीसीजी प्रतिरक्षण होता है, किससे संबंधित है बीसीजी, बस डायरेक्ट सवाल यही बताइए। 44 तो हो चुका था। 45 का ऑप्शन नंबर बी टीबी का लक्षण है, याद रखिएगा, इससे पता चलेगा बीसीजी का के लिए है संबंधित है, याद रखेंगे। चलिए टीका है ये बीसीजी, ठीक है ना। 46 क्वेश्चन नंबर ध्यान से देखेंगे, निम्नलिखित में कौन सी बीमारी पानी द्वारा नहीं होती है? तो पानी द्वारा कौन सी बीमारी नहीं होती बता सकते हैं तो बताइएगा। तो 46 का आंसर का जवाब जो देंगे option number A bird flu, bird flu से नहीं हो सकता, हैजा ये सब जो है, टाइफाइड है, ये सब जो पानी से होता है, ठीक है। चलिएगा 47 क्वेश्चन नंबर का जवाब देंगे, निमोनिया रोग मानव शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है बताइएगा। ये चार ऑप्शन आपके सामने, जवाब देंगे। तो जो ऑप्शन नंबर डी लगाएंगे वो सही लगाएंगे, फेफड़ा से। 48 क्वेश्चन नंबर, पूर्ण स्मृति लोप मतलब एक तरह से भूल जाना या दस्त को भूल गए, याद नहीं रहना कुछ, निम्नलिखित में से किस शब्द द्वारा जाना जाता है, उस शब्द को क्या कहेंगे बताएंगे। तो हम कहेंगे 48 का आंसर का जवाब जो देंगे ऑप्शन नंबर बी एमनी, एमनीसिया कहा जाता है, एमनीशिया कहा जाता है पूर्ण स्मृति लोप को, ठीक है। 49 क्वेश्चन नंबर, मानव शरीर रचना के संदर्भ में एंटीबॉडीज होती है, तो संरचना के मामले में बात किया जाए, मानव शरीर की संरचना की बात करें तो बताएंगे, मतलब कहने का मतलब वृद्धि के सेंस में हो गया, तो वो होता है प्रोटीन्स, प्रोटीन से संबंधित है, एंटीबॉडीज जैसे शब्द आए प्रोटीन्स टिक लगा दीजिएगा। चलेंगे पचासवां प्रश्न, पीलिया किसके संक्रमण के कारण होता है बताइएगा, मतलब होता है। 50 का आंसर का जवाब देंगे।
ऑप्शन नंबर बी यकृत, लीवर, याद रखिएगा। 51 क्वेश्चन नंबर, अरक्ता में निम्नलिखित में से किसकी मात्रा कम हो जाती है अरक्ता में? तो ऑप्शन नंबर ए हीमोग्लोबिन की मात्रा कम हो जाती है। 52 चेचक स्मॉल पॉक्स होने का कारण है कौन सा वायरस? चलिए बताएं। Option number B variola virus. 53 गाय के दूध का रंग किसकी मौजूदगी के कारण पीला होता है बताइएगा। 53 का आंसर का जवाब ऑप्शन नंबर डी जो लगाए वो सही लगाए, कैरोटीन। 54 निम्नलिखित में कौन सा रोग प्रायः वायु के माध्यम से फैलता है? ये चार ऑप्शन के हिसाब से जवाब देंगे। ऑप्शन नंबर ए प्लेग रोग जो कि वायु के माध्यम से फैलता है। 55 इनमें से वसा, इनमें से वसा में कौन विलय नहीं होता है? कौन विलय नहीं होता है वसा में? तो बी और सी को छोड़ के सब विलय हो जाता है वसा में, मतलब बी और सी पानी में घुलता है, तो बी आंसर जो लगाएंगे option number B, vitamin B जो है आपको वसा में नहीं घुलता है। 55 का आंसर का जवाब जो देंगे बी वो सही दिए। चलिए 56 कैंसर के उपचार के लिए प्रयुक्त रेडियो आइसोटोप है कौन सा है बताइएगा। रेडियो आइसोटोप कैंसर के उपचार के लिए बताएंगे। 56 का option number C C O sixty मतलब कोबाल्ट सिक्सटी। चलिएगा बीसीजी का टीका पढ़ लिए टीबी के लिए, तो ईसीजी का टीका बताइए। ईसीजी का जो है क्या है, इसका पूरा मतलब पूछ रहा है, फुल फॉर्म एक तरह से पूछ रहा है। ईसीजी क्या है बताएंगे। 57 का ऑप्शन नंबर डी इलेक्ट्रोकॉड्री कॉड्रियोग्राफी, क्लियर। चलेंगे आगे। 58 निम्नलिखित में कौन सा रोग रक्तदान द्वारा नहीं फैलता है? रक्तदान द्वारा नहीं फैलता मतलब रक्त ब्लड द्वारा नहीं फैलता, बताएंगे। 58 का आंसर का जवाब देंगे। तो 58 का आंसर का जवाब बी होगा, टाइफाइड। याद रखिएगा ये पानी से फैलता है टाइफाइड, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। 59 क्वेश्चन नंबर, 59 क्वेश्चन नंबर का जवाब देंगे। पित्त ज्वार संचारित किया जाता है तो कैसे किया जाता है बताइएगा। तो 59 का ऑप्शन नंबर ए हेमोगोगस, हेमोगोगस या ईडिस द्वारा होता है। याद रखिए पित्त ज्वार जो संचारित होते हैं वो हेमोगोगस या ईडिस द्वारा होता है। 60 क्वेश्चन, मानव शरीर में संक्रमण को रोकने में मदद करने वाला विटामिन है, कौन सा विटामिन है मदद करने वाला बताएंगे।
बताइएगा। तो हम बताएंगे option number A vitamin A. क्या है? Vitamin A. तो मानव शरीर में संक्रमण को रोकने में मदद करने वाला विटामिन कौन सा है? विटामिन ए है। 61, छिली हुई सब्जियों को धोने से कौन सा विटामिन नष्ट हो जाता है? मतलब छिला हुआ जो सब्जी आप खाते हैं घर में और उसको धो देते हैं तो कौन सा विटामिन चला जाता है? तो option number B vitamin C चला जाता है। 62 answer vitamin six, vitamin B six की कमी से पुरुष में हो जाता है, क्या हो जाता है बता सकते हैं? तो हम अच्छे से बताएंगे। विटामिन बी सिक्स आरक्ता की कमी हो जाती है, आप अच्छे से जानते हैं। 62 की बात करते हैं तो ऑप्शन नंबर डी जो लगाए अरक्ता की बीमारी, याद रखिएगा कमी हो जाती है। चलेंगे 63, जिस बीमारी में रक्त में शर्करा का स्तर बढ़ जाता है उसका नाम क्या हो सकता है बताइएगा। डायबिटीज और क्या चीनी पेशेंट, लेकिन कौन सा इसमें से बताइए, बताएंगे। तो 63 का आंसर का जवाब जो दे रहे हैं option number A diabetes मेलि-, मेलिटस, मेलिटस, ठीक है, तो diabetes mellitus. 64 question number, Minimata रोग का कारण है क्या है बताएंगे। मिनीमाता रोग का कारण क्या है बताइएगा, फटाफट जवाब देंगे। तो ऑप्शन नंबर ए पारा, याद रखिएगा। 65 क्वेश्चन नंबर, निम्नलिखित अनुवांशिक रोगों में कौन, कौन जो है यौन संबंधित है? इस ऑप्शन से जवाब दीजिएगा, यौन संबंधित है बताइएगा, अनुवांशिक रोग है। 65 option number A haemophilia. 66 E E G, E C G पढ़िए, ई ई जी के जिस अंग की कार्य प्रणाली प्रकट होती है वह है, मतलब किससे ई ई जी का हमको किससे चेक करते हैं, किस चीज से जुड़ा हुआ है, हमारे बॉडी का कौन से हिस्से से जुड़ा हुआ है बताएंगे। सिंपल जवाब ऑप्शन नंबर बी मस्तिष्क का, ये मस्तिष्क का चेक कर सकते हैं, याद रखिएगा। हृदय के लिए कौन था? ईसीजी, है ना। आगे चलेंगे 67, किस तत्व की कमी के कारण घेंघा रोग हो जाता है? किसके कारण घेंघा रोग हो जाता है? सी आयोडीन की कमी से। 68 क्वेश्चन नंबर, निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति के कारण दूध में मिठास आ जाता है? Option number B lactose. 69 question, घात करो और छिप जाओ नाम से विख्यात विषाणु कौन सा है, मतलब वायरस कौन सा है ये बताइएगा।
तो option number A R S V विषाणु होता है, R S V V sorry V विषाणु होते हैं। सत्तर प्रश्न, निम्न में कौन सी प्रोटीन दूध में पाई जाती है? कौन सी प्रोटीन दूध में पाई जाती है बताइएगा। Option number B casein, option number B casein. इकहत्तर प्रश्न, रुधिर में श्वेत रक्त कणिकाएं, श्वेत कणिकाएं डब्ल्यू बी सी याद रखेंगे, कणिकाओं की अत्यधिक मात्रा में उपस्थितियों को रोग विज्ञान की भाषा में कहते हैं, क्या कहते हैं बताइएगा। ऑप्शन नंबर बी ल्यूकेमिया कहा जाता है। क्या कहते हैं? ल्यूकेमिया कहा जाता है। चलिएगा सेवेंटी टू, कोलेस्टेरोल मतलब कोलेस्टेरोल, ठीक है, कोलेस्ट्रॉल होता है ना, उसी को बोलते हैं, ठीक है। तो बताइएगा इसमें क्या आंसर होगा। तो ऑप्शन नंबर सी जंतु वसा में उपस्थित वसीय एल्कोहल के कारण होता है। बस याद रखिए, जंतु जो वसा में उपस्थित जो वसीय एल्कोहल होते हैं वो उसी को कहते हैं कोलेस्ट्रॉल। मानव शरीर की क्रिया, मानव शरीर की जो क्रिया विज्ञान है उससे संबंधित जितने भी सवाल बन सकते हैं वो करेंगे। पहला सवाल देखिए बनता है कि मनुष्य में कुल कितनी हड्डियां होती है, तो बहुत ईजी सवाल है, दो सौ छह हड्डियां बनती हैं। ये बहुत ईजी है तो इस पर चर्चा नहीं करने की आवश्यकता है। आगे सवाल है नवजात शिशुओं में हड्डियों की संख्या कितनी होती है, तो तीन सौ होती है। इसमें भी कोई डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं है, बच्चों में ज़्यादा होता है इसलिए तीन सौ अनुमान लगाया गया है। तीसरा प्रश्न है कि मनुष्य की खोपड़ी में कितनी अस्थियां होती है, तो देखिए यहाँ पे जो है आपको इस चार ऑप्शन के हिसाब से जवाब देना है। तो बताइए आपको मनुष्य की खोपड़ियों में आप सुने होंगे बाईस होती है हड्डियाँ, लेकिन इस ऑप्शन में तो बाईस है नहीं, बाईस है नहीं है। तो आप बताइए कैसे करेंगे, तो हाँ उनतीस भी होता है, ये ज़रूर ध्यान रखिएगा। तो उनतीस से बाईस अनुमान लगाए गए हैं, तो बाईस खोपड़ियाँ होती है। अब उनतीस कैसे होते हैं ये तो हम भी बताते हैं। जैसे कपाल में अगर पूछे, कपाल कहा जाता है, कपाल में पूछा जाता है तो कितनी हड्डियाँ होती है, आठ होती है कपाल में, मतलब ऊपर के हिस्से में, माथे पे, कपाल पे। और चेहरे पे कितनी हड्डियाँ होती है, तो चेहरे पे जो हड्डियाँ होती है वो होती है फोर्टीन, मतलब चौदह हड्डियाँ होती है। ये अब जान गए, ठीक है। तो आप इसका आंसर तो ट्वेंटी नाइन लगाए। अगर खोपड़ी की बात कर रहा है तो खोपड़ी में तो चेहरा भी आ जाता है ना आपका, आपका कान का भी आ जाता है, ये भी जान लीजिए। तो श्रवण में अगर पूछे, श्रवण मतलब कान का बोलता है हिस्सा, उसमें भी आपको छः हड्डियाँ मिलेंगी, तो टोटल लग जाता है ट्वेंटी नाइन। तो ये पूरे चेहरे से लेके खोपड़ी से लेके कान तक को जोड़ देता है, ठीक है। तो इसलिए ट्वेंटी नाइन हो जाता है। ऐसे आपको ट्वेंटी टू टिक लगा देना है। तो ऑप्शन पे डिपेंड करेगा वो, इसलिए इस पर ज़रूरी था डिस्कस करना कि बाद में आप ये ना कहें कि सर बाईस होता है, आप बोले उनतीस होता है, तो बाईस और उनतीस दोनों होते हैं, बस ऑप्शन पे डिपेंड करता है। ये, ये उनतीस इसलिए जोड़ा है क्योंकि कान को भी जोड़ लिया, छः हड्डियाँ और एक्स्ट्रा जोड़ लिया है। श्रवण मतलब जो हड्डियाँ होती है उसको जोड़ लिया है।
आगे चलेंगे, आगे चौथा प्रश्न है कि मनुष्य के शरीर में पसलियों में कितने जोड़े होते हैं। तो देखिए जोड़े की बात कर रहा है तो अगर पसलियां टोटल पूछा जाए आपसे तो क्या बताइएगा, चौबीस पसलियां होती है। कितनी पसलियां? चौबीस पसलियां। और जोड़ी कितनी होती है? तो बारह बारह की होती है, तो बारह हो गई, तो बारह जोड़ी हो गया। तो जो ऑप्शन नंबर जो लगाए होंगे ए, वो सही जवाब लगाए होंगे, ठीक है, जो ए लगाए होंगे वो सही जवाब लगाएंगे। चलिएगा अब बात करते हैं पांचवा प्रश्न, मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी। तो मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? तो स्टेप्स, स्टेप्स बोलते हैं, स्टेपिस भी बोला जाता है। तो कान की हड्डी होती है स्टेप्स, वो सबसे छोटी हड्डी होती है, तो इस पर भी चर्चा करने की आवश्यकता नहीं है। छठा प्रश्न है, मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी कौन सी है? तो लंबी हड्डी कहाँ होगी? कान में जब छोटी हड्डी होगी तो पैर में ही होगा, पैर में वो भी कोई जांघ का, तो फीमर को कहते हैं। तो फीमर में जो है आपका सबसे लंबी हड्डी होती है, फीमर जो है सबसे लंबी हड्डी होती है। क्लियर। टिबिया नामक हड्डी पाई जाती है। तो पता है टिबिया नामक हड्डी के बारे में अगर बात करें तो इसमें पता है टिबिया नामक हड्डी जो होती है टांग में होती है, क्योंकि ऑप्शन नंबर बी जो लगाएंगे वो सही लगाएंगे। नंबर कितना आता है ज़रूर देखिएगा, एक सौ अड़तीस क्वेश्चन है टोटल, ठीक है। अरे एक देखिए टिबिया नामक हड्डी होती है टांग में होती है, एक और पैर में होता है जिसे फिबुला हड्डी बोला जाता है, वो भी पैर में होता है। लेकिन ये जो टिबिया हड्डी होता है वो आगे के हिस्से में होता है, मतलब आगे की ओर होता है, मजबूत हड्डी माना जाता है टिबिया को, ठीक है। अब आगे चलिए और भी चर्चा करेंगे इस पर हम क्यों करें, ठीक है। आठवां प्रश्न है, दांतों तथा हड्डियों में पाए जाने वाले तत्व कौन से हैं, बता सकते हैं? तो दांतों तथा हड्डियों में पाए जाने वाले तत्व बताइए, तो आसान से आप बता सकते हैं कि कैल्शियम व फास्फोरस होते हैं, कैल्शियम और फास्फोरस होते हैं, ये आप अच्छे से जानते हैं। और अन्य खनिज भी होता है, बहुत सारा है, लेकिन इसमें कैल्शियम और फास्फोरस ज़्यादा इंपॉर्टेंट माना जाता है। नौवां प्रश्न आपसे पूछता है कि अस्थियों, अस्थियों मतलब हड्डी एवं पसलियों को आपस में जोड़ता है। तो जो पस हड्डी और पसलियों को जोड़ता है, मतलब अस्थि और पसलियों को जोड़ता है, उसे क्या कहते हैं पता है? टेंडन कहा जाता है। क्या कहते हैं? टेंडन कहा जाता है। तो सिंपली नौवां प्रश्न का जो बी लगाएंगे वो सही लगाएंगे। और टेंडन को एक और नाम से जाना जाता है, कंडरा कहा जाता है, कंडरा या कंडारा कहा जाता है, ये ध्यान रखिएगा, एक ही है। तो टेंडन का जो हड्डी और पसली को जोड़ता है उसे कहते हैं टेंडन। ये रिश्तेदार होते हैं, जोड़ते हैं जो। आपसे पूछता है दसवां प्रश्न, मनुष्य के जीवन काल में कितने जो हैं दांत दो बार विकसित होते हैं? तो आप बहुत सिंपल, बीस दांत दो बार होते हैं, बस बीस ही दांत होते हैं, ठीक है, ये जानते हैं आप, अच्छे से जानते हैं दसवां प्रश्न का। ग्यारहवां प्रश्न, ये सब फास्ट इसलिए चलेंगे क्योंकि सिंपल सिंपल क्वेश्चन है, इजी क्वेश्चन है। ग्यारहवां प्रश्न है कि मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग किस अंग में संपन्न होता है? बताइएगा, मानव शरीर में पाचन का अधिकांश भाग जो है किस अंग में होगा? तो पाचन की जो क्रिया अधिकांश भाग होते हैं वो सिंपली आप जानते हैं छोटी आंत में होता है। किस में होता है? छोटी आंत में। सिंपली समझिए, छोटी आंत में होती है।
चलिए, छोटी आंत में तो आप जानते ही हैं। आगे सवाल बनता है कि मनुष्य के पाचन क्रिया कहाँ प्रारंभ होती है? तो कहाँ प्रारंभ होगा? मुख गुहा में होगा। शुरुआत ही कहाँ से होता है? मुंह से होता है, तो उसी को मुख गुहा बोला जाता है। तो मुख गुहा से होती है। इसकी मुख गुहा के नाली का नाली जो होती है ना, कहीं कहीं आपको नौ मीटर देता है, मतलब मीटर में पूछेगा तो नौ मीटर होता है। मुख गुहा की ना, नली जो होती है अंदर की ओर जाती है जो, और फीट में पूछेगा तो तीस फीट बता दीजिएगा, ठीक है। याद रखिए आगे पूछेगा ये आपसे, इसलिए मैं बता दे रहा हूँ। तेरहवां प्रश्न क्या है कि मानव की पाचन नली लगभग कितनी फीट लंबी होती है? लीजिए, कितनी फीट लंबी होती है? तो आप पढ़े थे तीस फीट लंबी होती है और नौ मीटर होता है। मीटर में पूछे तो नौ मीटर लंबा होता है और फीट में पूछे तो तीस फीट होता है, लेकिन इस ऑप्शन में तो है नहीं, है ना। तो याद रखिएगा तीस फीट भी या चौबीस फीट अनुमान लगाए गए हैं, तो चौबीस फीट भी सही है और तीस फीट भी सही है, ये जान लीजिए। तो ऑप्शन पे डिपेंड करता है, अगर आपको यहाँ पे तीस दिया रहता तो तीस टिक लगाते, चौबीस नहीं, लेकिन यहाँ पे तीस ऑप्शन में है ही नहीं तो चौबीस लगा दीजिएगा और ये सही है। चौबीस के जगह पे अट्ठाईस देता तो अट्ठाईस लगाते। एक बात जान लीजिए, आपको तीस के बीच में अगर उनतीस होता तो उनतीस को टिक लगाते, तीस अगर नहीं होता तो अट्ठाईस होता तो अट्ठाईस लगाते, चौबीस जरूरी नहीं लगाते। लेकिन आपको तीस ऑप्शन में नहीं था, इस ऑप्शन में सबसे बड़ा कौन है? ट्वेंटी फोर है, इसलिए ट्वेंटी फोर लगाएंगे। बस इतना ध्यान रखना है। फोर्टीन प्रश्न की बात करते हैं तो मुख में मंडन, मुख में मंडन जो होते हैं, मंडन जिसे स्टार्च बोलते हैं, का शर्करा में पाचन किसके द्वारा होता है? बताइएगा किसके द्वारा पाचन होता है? तो आप बताएंगे तो बताइए, चलिए। तो ऑप्शन नंबर बी टायलिन। अब देखिए टायलिन आपको लग रहा है, आंसर ये भी सही है, ऑप्शन नंबर ए भी सही है, ठीक है, लेकिन ऑप्शन नंबर बी यहाँ दिया हुआ है, तो ऑप्शन नंबर बी जो है टायलिन होता है। और याद रखिएगा स्टार्च का शर्करा में पाचन जो होता है वो टायलिन के द्वारा होता है। लेकिन ये जो ऑप्शन नंबर ए देख रहे हैं ये भी सही आंसर है। अब बताइए इसमें हम कैसे बोलेंगे, क्योंकि टाइल ये जो है आप याद रखिएगा, ये जो है एमाइलेज जो है एक एंजाइम है जो कि टायलिन का ही नाम माना जाता है। अगर टायलिन ऑप्शन नहीं होता तो हम इसे ऑप्शन लगा के चल आते। तो आप अगर सर्च करिएगा यूट्यूब या कहीं पे तो आपको आंसर ये भी मिलेगा, ये भी मिलेगा। तो इसलिए मैं क्लियर कर देता हूँ, इसी का नाम है टायलिन और ये जो है एंजाइम है, एक एक ही को देगा, यहाँ पे दोनों दे दिया है तो दोनों में से सबसे इंपॉर्टेंट हम देंगे बी को। आगे सवाल है पंद्रहवां प्रश्न, दुग्ध प्रोटीन को, दूध जो होते हैं, दूध होते हैं, प्रोटीन को पचाने वाला एंजाइम जो है कौन सा है बताइएगा। दूध को पचाने वाला सबका अलग अलग होता है, तो दूध को पचाने वाला एंजाइम का बताइएगा।
बताएंगे तो दूध को पचाने वाला जो एंजाइम होते हैं वो उसे कहते हैं ऑप्शन नंबर सी रेनिन कहते हैं। क्या कहते हैं? रेनिन कहते हैं। आगे से चलेंगे, सोलहवां प्रश्न है कि अधिकतम पोषक तत्व रक्त में कहाँ से अवशोषित किए जाते हैं? तो जैसे ही स-, अगर पोषक तत्व की बात हो, अधिकतम पोषक तत्व की बात हो, और तत्व जो है रक्त में कहाँ से अवशोषित किए जाते हैं, कहाँ से अवशोषित करिएगा, तो इस ऑप्शन के हिसाब से तो आप टिक लगा सकते हैं बहुत ईजी से लगाइए। तो हम सबसे सिंपल ऑप्शन नंबर सी लगाएंगे, छोटी आंत। छोटी आंत ही तो सबसे ज़्यादा क्रिया करता है, है ना, सबसे ज़्यादा काम जो है छोटी आंत का ही होता है। सत्रहवां प्रश्न की बात करते हैं। सत्रहवां प्रश्न है कि लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? तो लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है बताइए, तो बताइएगा, सत्रहवां प्रश्न का जवाब देंगे। हम्म, बताएं। ऑप्शन नंबर बी जो लगाए होंगे टाइलिन। टाइलिन में तो लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? टाइलिन पाया जाता है। क्लियर, आगे चलेंगे। सत्रहवां अठारहवां प्रश्न है कि मुख से निकली लार किसका पाचन करती है? अब देखिए किसका पाचन करती है, स्टार्च का भी पाचन करती है और वसा का भी पाचन करती है। अब इस ऑप्शन में बताइए कंफ्यूजन है कि नहीं है, लेकिन हम आंसर लगाएंगे स्टार्च को, ये जान लीजिए। वसा सेकंड नंबर पे रखेंगे, अगर स्टार्च ऑप्शन नहीं रहे तो वसा टिक लगाते, ठीक है। तो ये ज़रूर ध्यान रखिएगा कि मुख से निकली लार किसका पाचन करती है, तो स्टार्च की करती है, आप जानते हैं। चलिएगा उन्नीसवां प्रश्न की बात करते हैं, निम्नलिखित में से, ठीक है, बताइएगा निम्नलिखित में से किस अम्ल की उपस्थिति मानव पेट में होती है? कौन सा अम्ल जो है मानव पेट में होता है? तो बहुत सिंपल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होते हैं। बहुत सिंपल जवाब, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होते हैं, जिसे हम गैस्ट्रिक अम्ल भी कहा जाता है। चलिए बीसवां प्रश्न, बीसवां प्रश्न है कि पचे हुए भोजन में मौजूद विषैले पदार्थ का कौन सा अंग जो है चूषण करता है? मतलब कहने का मतलब है कि पचा हुआ भोजन, मान लीजिए पचा हुआ भोजन को विषैले पदार्थ को क्या करता है, छान कर बाहर फेंक देता है, वही का अर्थ हुआ, तो बाहर फेंक देता है। तो कौन सा अंग ये काम करता है, किसका काम है, बता सकते हैं? तो हाँ बता सकते हैं, ऑप्शन नंबर आपको डी दिख रहा होगा, वो सही, यकृत, लीवर का काम है। किसका काम है? लिक-, लीवर का। अब यहाँ पे ये नहीं कि गुर्दा लगा दीजिए, वृक्क लगा दीजिएगा। वृक्क का काम है ब्लड को छानना, ठीक है, और ये जो विषैले पदार्थ को है छान कर बाहर निकालना। और क्या करता है, विषैले पदार्थ को तोड़कर क्या करता है, ये पीत के रूप में कन्वर्ट कर देता है, पीत में बना देता है, समझ गए, ये है। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी जो लगाएंगे वो सही लगाएंगे, ये जान लीजिए। अब देखिए बहुत सिंपल जवाब कि पेप्सिन है एक, क्या है पेप्सिन बता सकते हैं? तो पेप्सिन क्या है, एक क्या है, एंजाइम है, सिंपल जवाब। चलिए बाईसवां प्रश्न है, पेप्सिन बदल देता है, तो इस ऑप्शन के हिसाब से बताइए क्या आंसर होगा, बताइएगा ज़रूर।
तो देखिए इस ऑप्शन के हिसाब से ये भी आंसर सही है और ये भी आंसर सही है, लेकिन आपको पेप्सिन बदल देता है, प्रोटीन को पेप्टोन में बदल देता है, ये ज़रूर याद रखिएगा। अगर ये ऑप्शन नहीं होता तो हम इस ऑप्शन को टिक लगा देते, क्योंकि प्रोटीन को एमिनो अम्ल में बदल देता है, तो यही तो पेप्टोन में बदल देता है ना, इसी जगह पेप्टोन के जगह पे पेप्टाइड्स कर देता है। बस इतना ही जान लीजिए, प्रोटीन को क्या करता है, पेप्टाइड्स में बदल देता है, और ये बदलता कब है, जब अमीनो अम्ल में तोड़ देता है। और यही दिखा रहा है कि प्रोटीन को अमीनो अम्ल में क्या होता है, बदल देता है, और कौन, पेप्सिन। तो यही पेप्सिन का ये आंसर सबसे पहले लगाएगा, उसके बाद ये आंसर लगाएगा। तो आगे सबसे पहला ऑप्शन तो ये लगाइएगा, अगर ये ऑप्शन ना रहे तो आप ऑप्शन नंबर सी लगाइए, क्योंकि ये अमीनो अम्ल जो है इसी से संबंधित है। 23 क्वेश्चन नंबर है कि पाचन क्रिया में प्रोटीन निम्नलिखित में से किस पदार्थ में बदल दे, बदल जाता है। पाचन क्रिया में प्रोटीन जो है निम्नलिखित में से किस पदार्थ में बदल जाता है? तो हम बहुत अच्छे जानते हैं अमीनो अम्ल में बदल जाता है, बदल जाता है। 24 पीत निम्न में से किसके द्वारा पैदा किया जाता है? तो पीत किसके द्वारा पैदा किया जाता है बताइएगा। तो पीत निम्न में से किसके द्वारा पैदा किया जाता है? तो 24 का आंसर का जवाब ऑप्शन नंबर ए लगाइएगा, यकृत द्वारा ही तो पैदा किया जाता है। चलिए आगे चलते हैं। 25 क्वेश्चन, पीत जमा होता है, तो पीत जमा कहाँ होगा? पित्ताशय में होगा, जो ऑप्शन नंबर ए लगाएंगे वो सही लगाएंगे, ठीक है। 26 क्वेश्चन नंबर ध्यान से सुनिएगा, सर्वप्रथम रक्त परिसंचरण तंत्र का अध्ययन किसने किया था? तो अध्ययन कौन किए थे पता है? रक्त परिसंचरण तंत्र के बारे में बात करें तो ये अध्ययन करने वाले और कोई नहीं, विलियम हार्वे थे। कौन थे? विलियम हार्वे हैं। तो रक्त परिसंचरण को रक्त वाहिका भी कहा जाता है, और वाहिका इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये धम धमनियों में, अगर धमनियों में बात करें तो रक्त को हृदय से दूर कर ले जाता है, और शिराओं में अगर बात करें शिराओं से जुड़ा होता है। अगर मान लीजिए रक्त परिसंचरण तंत्र में ही है कि शिराओं से रक्त को हृदय में वापस ले आता है, ये काम करता है रक्त परिसंचरण तंत्र। धमनियों से क्या करता है, रक्त को हृदय से दूर ले जाता है, ठीक है। और शिराओं से क्या होता है कि रक्त के हृदय में वापस ले आता है, और ये काम करने का काम है रक्त परिसंचरण तंत्र, इसी को कहते हैं। और इसकी खोज करने वाले कौन हैं? विलियम हार्वे। आगे सवाल बनता है पेसमेकर का संबंध किससे है बताइएगा। तो पेसमेकर का शब्द सुनते ही आपको याद आ गया होगा, 27 का एक छोटा सा उपकरण है, कौन? पेसमेकर। और पेसमेकर एक छोटा उपकरण है, मतलब यंत्र है, तो किस लिए है, है ना? तो ये हृदय से संबंधित है और किससे है, ठीक है। 28 क्वेश्चन नंबर है, रुधिर दाब मतलब ब्लड प्रेशर मापक यंत्र कौन सा है बता सकते हैं? तो रुधिर दाब की बात कर रहा है, तो ऑप्शन नंबर सी सिग्मोमेनोमीटर को कहते हैं, जो कि हम लोग ब्लड प्रेशर जिससे नापते हैं। चलिए ट्वेंटी नाइन क्वेश्चन नंबर, जार्विक सेवन बहुत बार पूछा हुआ प्रश्न है, तो जार्विक सेवन बताइएगा। अब इस पर कोई डिटेल नहीं करेंगे, बहुत लंबा वीडियो चल जाएगा डिटेल में, है ना, तो फास्ट करते हैं और दो पार्ट में लाएंगे, ठीक है। चलिएगा, तो जार्विक सेवन क्या है? तो जार्विक सेवन एक कृत्रिम हृदय को कहा जाता है, है ना, हृदय से संबंधित है, हार्ट से संबंधित है। ट्वेंटी नाइन का ऑप्शन नंबर जो सी लगाएंगे वो सही लगाएंगे। चलिएगा, ये हो गया। तीसवां प्रश्न का बात करते हैं। तीसवां प्रश्न है कि मनुष्य के शरीर में हृदय को एक बार धड़कने के लिए कितना समय लगता है? मनुष्य के शरीर में हृदय को एक बार धड़कने में, धड़कने के लिए कितना समय लगता है, बताइएगा। ऑप्शन नंबर डी जीरो दशमलव एट सेकंड लगता है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। थर्टी वन क्वेश्चन नंबर, स्वस्थ मनुष्य में प्रति मिनट हृदय स्पंदन होता है, तो बताइएगा हृदय जो स्पंदन होता है कितना बार होता है? तो सेवेंटी टू, जो कि ऑप्शन नंबर सी लगाएंगे थर्टी वन का जो सही लगाएंगे, ठीक है, क्लियर हो गया। बहत्तर बार होता है ना। अब बताइएगा मानव हृदय में कितने कोष्ठ होते हैं? तो मानव हृदय में कितने कोष्ठ होते हैं? तो चार कोष्ठ होते हैं, हम ये जानते हैं। चलिए सी आंसर जो लगाए। तैंतीसवां प्रश्न, नाड़ी दर कहाँ से मापा जाता है, बताइएगा। तो धमनियों से मापा जाता है, जो ऑप्शन नंबर बी लगाएंगे तैंतीसवां प्रश्न का वो सही लगाएंगे। चलिएगा चौंतीसवां प्रश्न है, बताइएगा स्वस्थ मनुष्य का रक्तचाप, स्वस्थ मनुष्य का रक्तचाप जो है होता है, तो देखिए सिस्टोलिक होता है व डायस्टोलिक बोला जाता है, तो सिस्टोलिक और डायस्टोलिक होता है। तो रक्तचाप बताइएगा होता है, तो आपको जानते हैं एक सौ बीस अस्सी माना जाता है, तो जो कि ऑप्शन नंबर ए है वही सही है। तो एक सौ बीस एम एम और अस्सी एम एम, क्लियर हो गया, ठीक है, समझ गया। आगे चलें, चौंतीसवां प्रश्न का क्लियर हो गया। पैंतीसवां प्रश्न, सामान्य जीवन काल में मनुष्य का हृदय कितना बार धड़कता है? तो सामान्य मनुष्य के हृदय में तो हम बताएंगे ऑप्शन नंबर बी दो अरब। कितना? दो अरब। शरीर की विशालता, विशालतम धमनी है, तो शरीर की विशालतम धमनी कौन है बताइएगा? थर्टी सिक्स, तो ऑप्शन नंबर बी एरोटा है, ठीक है। सैंतीसवां प्रश्न, स्वस्थ मनुष्य के शरीर में रक्त की कुल मात्रा कितनी होती है? बता सकते हैं? स्वस्थ मनुष्य के शरीर में अगर रक्त की कुल मात्रा पूछे तो कितनी होती है? का शरीर के वजन का सात प्रतिशत होता है, शरीर के वजन का सात प्रतिशत होता है। अड़तीसवां प्रश्न, एक वयस्क में रक्त का औसत आयतन कितना होता है?
बताइए। तो हम बहुत अच्छे से जानते हैं पाँच से छः लीटर माना जाता है। मानव रक्त का पीएच मान होता है, बताइएगा मानव रक्त का पीएच मान कितना होता है? सात दशमलव चार होता है। ये भी सही है, सही है। चलिएगा उनचालीसवां प्रश्न का क्लियर हो गए। चालीसवां प्रश्न की बात करते हैं तो चालीसवां प्रश्न है, मानव शरीर में रुधिर बैंक मतलब ब्लड ब्लड बैंक का कार्य कौन करता है, बताइएगा। तो ये काम करने वाला और कोई नहीं, तिल्ली प्लीहा जिसे स्पिनल बोला जाता है, यही तो ब्लैक ब्लड बैंक का काम करता है, है ना। चलिएगा इकतालीसवां प्रश्न है, रक्त में पाई जाने वाली धातु, रक्त में कौन सी धा, धातु पाई जाती है? तो लोहा, आयरन पाया जाता है। देखिए 42 की बात करते हैं तो इसमें देखिए रक्त का शुद्धिकरण कहाँ होता है पता है? तो रक्त का शुद्धिकरण पता है किडनी में होता है। और ये किडनी में इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये बताया गया है किसके अनुसार, ये जो है टेक्स्ट बुक ने बताया है कि भाई ब्रिक में होता है, किडनी में होता है, गुर्दा में। तो रक्त का शुद्धिकरण होता है किडनी से। कहाँ से होता है? तो किडनी से होता है। लेकिन आंसर इसका क्या दिया हुआ है? फेफड़ा दिया हुआ है। तो आप फेफड़ा ठीक ना लगाएंगे, किडनी लगा दीजिएगा, ठीक है। तो ये ज़रूर ध्यान रखिएगा, जब किडनी ऑप्शन ना रहे तो फेफड़ा लगा दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। चलिएगा तैंतालीसवां प्रश्न है कि रक्त में लाल रंग निम्न में से किसके कारण होता है? तो लाल रंग किसके कारण होगा बता बता सकते हैं? तो हाँ, हीमोग्लोबिन के कारण होता है। अब देखिए शरीर में हीमोग्लोबिन का कार्य क्या है? तो हीमोग्लोबिन का कार्य ही ऑक्सीजन का परिवहन करना। इसका काम करना ऑक्सीजन का परिवहन करना। पैंतालीसवां प्रश्न है, हीमोग्लोबिन किसका महत्वपूर्ण घटक है, बताइएगा। तो बहुत सिंपल जवाब किसका होगा? आरबीसी का होगा ना, तो आरबीसी का होगा, ये आप अच्छे से जानते हैं, ऑप्शन नंबर सी। लाल रक्त कोशिका, लाल रक्त क्या होते हैं? कोशिकाओं में होते हैं, आप जानते हैं आरबीसी का। चलिएगा आगे चलें। फोर्टी सिक्स, मानव शरीर के भीतर खून निम्न में से किसकी उपस्थिति के कारण नहीं जमता है? किसकी उपस्थिति के कारण नहीं जमता है बता सकते हैं? तो बताइएगा, तो हम अच्छे से जवाब देंगे। क्या जवाब देंगे फोर्टी सिक्स का? ऑप्शन नंबर बी, हिपेरिन के कारण नहीं जमता है, ये भी जान लीजिएगा। सैंतालीसवां प्रश्न है कि रुधिर में प्लाज्मा में निम्नलिखित में से किसके द्वारा एंटीबॉडी निर्मित होती है? किसके द्वारा एंटीबॉडी निर्मित होती है बताइएगा। सैंतालीसवां प्रश्न का जवाब देंगे। तो हाँ, सैंतालीसवां प्रश्न का आंसर का जवाब ऑप्शन नंबर बी, लिम्फोसाइट के कारण जो होता है एंटीबॉडी निर्मित होता है। आप जुड़ा हुआ रुधिर से, रुधिर मतलब ब्लड से। आगे चलेंगे, अड़तालीसवां प्रश्न है, रक्त लाल रक्त कणिका का जो है शमशान कहलाता है। शमशान मतलब आत्महत्या के थैली कह दीजिए, शमशान कह दीजिए। तो लाल रक्त कणिकाओं का शमशान कहलाता है, कौन सा कहलाता है? तो पीलिया कहलाएगा कि अस्थि मज्जा कहलाएगा? ठीक है, ये दोनों तो छोड़ दिए, ये दोनों में बताइए क्या होगा। अड़तालीसवां प्रश्न का आंसर का जवाब देंगे।
तो अड़तालीसवां प्रश्न का आंसर का जवाब पीलिया बोलते हैं। उनचासवां प्रश्न के शरीर में लाल रक्त कणिकाएं कितने दिनों तक जीवित रहती है? तो हम बताएं 100 से 120 दिन, तो 120 दिन जो लगाएंगे वो सही लगाएंगे। अगर आपसे पूछेगा कि मानव शरीर में लाल रक्त कण का निर्माण कहाँ होता है, तो लाल रक्त कण का निर्माण अगर आपसे पूछे कि कहाँ होता है तो हम इसका जवाब देंगे, क्या जवाब देंगे? पचासवां प्रश्न का जवाब दीजिए। तो हाँ जवाब देंगे ऑप्शन नंबर डी, अस्थि मज्जा में होता है। ठीक है, अस्थि मज्जा में। हत्या कहाँ होती है? तिलिया, प्लीहा में। ठीक है, ये आप जानते हैं, नहीं आएगा। 51 क्वेश्चन, सफेद रक्त कण डब्ल्यूबीसी का मुख्य कार्य क्या होता है पता है? तो ये होता है ऑप्शन नंबर सी, रोग प्रतिरोध क्षमता का धारण करना, मतलब संक्रमण से लड़ने में मदद करता है डब्ल्यूबीसी, है ना। व्हाइट सेल्स करते हैं कि नहीं, व्हाइट ब्लड सेल्स है डब्ल्यूबीसी का फुल फॉर्म। आपसे पूछता है 52वां क्वेश्चन है कि मनुष्य के रक्त में डब्ल्यूबीसी मतलब व्हाइट ब्लड सेल्स जो होते हैं का कौन सी किस्म अधिक होती है? तो कौन सी किस्म जो है अधिक मात्रा में आपको मिलेगा? तो आपको एक बात बता दूं, इस ऑप्शन के हिसाब से ये ऑप्शन नंबर जो है आपका सही होगा, न्यूट्रोफिल्स होंगे। क्या होंगे? न्यूट्रोफिल्स होती हैं। तो डब्ल्यूबीसी में अगर पूछा जाए जीवन काल आपसे तो क्या बताइएगा? 13 से 20 दिन होता है, ज़्यादा नहीं होता है। और डब्ल्यूबीसी को एक और नाम से जाना जाता है, ल्यूकोसाइटस के नाम से जाना जाता है, आप अच्छे से जानते हैं। और एक और नाम से होता है जो कि प्रतिरक्षा कोशिका, कोशिका कहते हैं, जिसका इम्यूनोसाइटस बोला जाता है। और न्यूट्रोफाइलस जो आप टिक लगाए वो आंसर सही है आपका, क्योंकि मैं, अ, मतलब आपके शरीर में, मतलब मेरे शरीर में क्या होता है, 50 से 80% हिस्सा जो है बनाता है, इसी की मदद से बनता है। तो ये इसकी चर्चा तो हम करना नहीं है क्योंकि mock test करवा रहे हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, और ज़्यादा जानकारी बाद में, आगे mock test. देखिए रक्त समूह मतलब ब्लड ग्रुप की खोज करता है, तो ब्लड ग्रुप के खोजकर्ता कौन है बताइएगा। रक्त समूह की बात करें तो ब्लड ग्रुप का खोजकर्ता है कौन, ये बताइए। तो हम बता देंगे 53 का आंसर का जवाब एक ध्यान रखिएगा, इनमें दो नाम आते हैं, एक तो ब्लड ग्रुप का खोजकर्ता हो गए, एक आर एच फैक्टर, दोनों का खोज काम किए थे कौन? लैंडस्टीनर किए थे। ठीक है, कौन किए थे? लैंडस्टीनर। इनका पूरा नाम कार्ल लैंडस्टीनर नाम है। ठीक है, लेकिन एक और इनके साथ सहयोगी थे, जब ब्लड ग्रुप का खोज कर रहे थे उसमें एक और सहयोगी के नाम आता है फिलिप लेविन का नाम आता है। ठीक है, फिलिप लेविन का नाम आता है कि इनके साथ ये जो रक्त ग्रुप हुआ था, ब्लड ग्रुप जो हुआ था, उसका खोजकर्ता का श्रेय तो जाता है लैंड जो है स्टीनर को, लेकिन इनके सहयोगी एक और भी थे लेविन जी। अब चलिए आगे और क्लियर कर देते हैं आपको कि आपका सवाल मन में जो चलेगा हम क्लियर करते हैं।
जैसे 54 आर एच फैक्टर का पता किसने लगाया? तो आर एच फैक्टर का भी पता लगाने वाले और कोई नहीं, लैंडस्टीनर जी हैं। लेकिन लैंडस्टीनर के साथ एक और सहयोगी थे, उनका नाम था विएनर, विएनर नाम था। तो लैंडस्टीनर तथा विएनर जो टिक लगाइएगा वो सही लगाइएगा, क्योंकि आर एच फैक्टर का पता लगाने में इनका सहयोग ज़्यादा था। तो विएनर, विएनर जो हैं वो पूरा नाम इनका है अलेक्जेंडर विएनर, विएनर, ठीक है, विएनर नाम है पूरा अलेक्जेंडर विएनर, जो कि ये जो है दोनों मिलके काम किए थे और आर एच फैक्टर पर किए थे। लेकिन मुख्य भूमिका इन्हीं का लैंडस्टीनर का माना जाता है। और ब्लड ग्रुप का अगर बात करें तो लैंडस्टीनर का ही नाम आता है, लेकिन उसमें जो सहयोगी थे वो दूसरा थे, कौन थे? लेविन जी थे। और इसमें कौन है? वीए विएनर जी थे। बस इतना ही याद रखिएगा। देखिए विएनर की जगह पे ए के जगह पे यह भी दे देता है, याद रखिएगा, ठीक है, तो ध्यान रखना है। चलिएगा पचपन पचपन प्रश्न की बात करते हैं। किस रुधिर वर्ग में एंटीबॉडी नहीं पाई जाती है? तो किस वर्ग में एंटीबॉडी नहीं पाई जाती है? तो जानते हैं ओ में आपका एंटीबॉडी पाया जाता है, इसे आप सब जान लीजिए, लेकिन ए बी में एंटीबॉडी नहीं पाया जाता है। यही आंसर आपका पचपनवां प्रश्न का आंसर होगा, जो कि आप समझ जाइए, कोई दिक्कत नहीं ना। तो एंटीबॉडी जो है नहीं पाया जाता है, तो आपको ए बी में नहीं पाया जाता है, ओ में एंटीबॉडी रहेगा। और ये क्यों नहीं पाया जाता पता है? ए और बी में जो है, ए और बी जो है क्या होता है पता है? एंटीजन होता है। ए और बी एंटीजन होता है, आप जानते हैं, तो इसलिए इसमें एंटीबॉडी नहीं पाए जाते हैं, लेकिन ओ में एंटीबॉडी पाए जाते हैं। आगे चलिए और भी क्लियर हो जाएगा ब्लड से। किस रुधिर वर्ग में कोई एंटीजन नहीं पाया जाता? अब कोई एंटीजन नहीं पाया जाता तो ए बी में कोई एंटीजन नहीं पाया जाता, क्या ये सही है बताइए? नहीं, ये गलत है। क्यों? अभी जस्ट आप पढ़े थे कि एंटीबॉडी नहीं पाया जाता ए बी में, तो इसका मतलब तो एंटीजन तो पाया जाएगा ना ए बी में, आ, मतलब ए में भी, बी में भी, ए बी में भी, लेकिन एंटीजन नहीं पाया जाता, मतलब एंटीबॉडी किस में था? ओ में, तो वो आंसर होगा। समझे? थोड़ा सा कंफ्यूजन कर लिए मैंने ये किया था थोड़ा सा, अगर दिक्कत हो रही है तो क्षमा चाहेंगे, लेकिन मैंने सोचा कि आपको ज़्यादा याद हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए 57 फिर आर एच से है। आर एच का खोजकर्ता कौन थे? विएनर और अलग लैंडस्टीनर थे। लैंडस्टीनर और विएनर थे दोनों, याद रखिएगा। विएनर का नाम ही अलेक्जेंडर विएनर है, याद रखिएगा। आर एच फैक्टर का नाम किससे संबंधित है बताइएगा? तो ये बंदर से संबंधित है, इसमें सवाल करने की आवश्यकता ही नहीं है। आगे चलते हैं, अब ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है। आर एच तत्व के अनुसार कौन सी जोड़ी विवाह के लिए उपयुक्त नहीं होती है? कौन सा ऐसा है जो कि आर एच ऐसा तत्व बताइए जो कि विवाह की जोड़ी के लिए परफेक्ट नहीं माना जाता, बताएंगे? तो हाँ हम बता सकते हैं, अगर आप बताइए तो बताइए। तो ऑप्शन नंबर ए जो लगाएंगे वो सही लगाएंगे, और ये सही है क्योंकि आर एच प्लस पुरुष और आर एच माइनस महिला जो है सही नहीं माने जाते। अगर बात किया जाए तो आर एच में क्या होता है, आरबीसी पर लेपित प्रोटीन होते हैं। अ-, अगर प्रोटीन सेल पर, अगर मान लीजिए प्रोटीन कोशिका पर अगर आर एच पॉजिटिव होता है, अगर मान लीजिए प-, मान लीजिए प्रोटीन सेल पर, प्रोटीन सेल पर मतलब प्रोटीन कोशिका पर अगर हो तो आप जान लीजिए आर एच पॉजिटिव होगा, ठीक है। अगर मान लीजिए प्रोटीन सेल ना हो, मतलब प्रोटीन कोशिका ना हो, तो समझिए आर एच निगेटिव होगा, ठीक है, ये जरूर ध्यान रखिएगा। तो ये, इसी के आधार पर वो बनाया जाता है, जिसमें आर एच अगर पॉजिटिव पुरुष है और आर एच माइनस महिला है तो ये गलत है, अच्छा जोड़ी नहीं है, बस इसका उल्टा कर दीजिए, ठीक है। 59 का जवाब दीजिए। 59 का आंसर का है, कौन सा रक्त समूह सर्वग्राही, सर्वग्राही मतलब ग्रहण करने वाला, ग्रहण करने वाला, लेने वाला, तो एक ही तो है, ए बी है, ग्रहण करता है। अब इसी में देखिए निम्न रक्त सर्वदात्री, सर्वदात्री मतलब सर्वदाता होता है, तो सर्वत्रिक बोला जाता है, सर्वत्रिक दाता मतलब सर्वदात्री ऐसे बोलते हैं, ठीक है, ये दोनों एक साथ जोड़ देते हैं सर्वदात्री। तो सर्वदात्री मतलब सर्वदाता मतलब देने वाला, तो देने वाला एक ही है, ओ है, बस ये जान लीजिए। तो ओ देता है और ए बी जो है सबसे ग्रहण कर लेता है, बस इतना ही जान लीजिए। तो ग्राही करने वाला, ग्रहण करने वाला कौन है, ए बी, और देने वाला कौन है, ओ है, बस ऐसे याद रख सकते हैं। चलिए 61, मस्तिष्क के किस भाग में भूख लगने व भोजन की से तृप्ति, भोजन से तृप्ति मतलब भोजन का अनुभव की अनुभूति करने के केंद्र स्थित होते हैं। तो कहाँ स्थित होते हैं बता सकते हैं? मैं तो बता दूंगा, आप बताइए। तो हाँ मैं बता दूंगा, ऑप्शन नंबर सी जो लगाएंगे हाइपोथैलेमस। ये जो भूख लगने की होती है या भोजन लगने की, भोजन जो खाने की जो भूख लगती है एकदम की भूख महसूस हो रहा है, तो वो कहाँ से पता चलता है? ये हाइपोथैलेमस से पता चलता है, ये हाइपोथैलेमस में स्थित होता है, ठीक है। अब हाइपोथैलेमस जो होता है ना, अग्र मस्तिष्क होता है, मतलब अग्र मस्तिष्क का भाग होता है हाइपोथैलेमस, ये जरूर ध्यान रखिएगा। और जो हाइपोथैलेमस होता है मस्तिष्क के मध्य में और आंख के पीछे सेट है, ये बैठा हुआ है, ये जरूर ध्यान रखिएगा। तो ये अग्र मस्तिष्क का भाग होता है हाइपोथैलेमस। 62 क्वेश्चन नंबर कि मानव मस्तिष्क में बुद्धि का केंद्र है। तो मानव मस्तिष्क में बुद्धि का केंद्र कौन है, मतलब ज्ञान का केंद्र कौन है? तो और कोई नहीं, सेरेब्रम है, बस इतना जान लीजिए कौन है, सेरेब्रम है। 63 क्वेश्चन नंबर कि मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग कौन सा है, बताइएगा। सबसे बड़ा भाग कौन है मनुष्य के मस्तिष्क का, सबसे बड़ा भाग कौन है? तो हम बहुत अच्छे से जानते हैं सबसे बड़ा भाग हमारा प्रमस्तिष्क है। कौन है? प्रमस्तिष्क है। 64 क्वेश्चन नंबर है कि तंत्रिका तंत्र की लघुतम संरचनात्मक तथा शरीर क्रियात्मक इकाई है, कौन है बता सकते हैं? तो हम बता सकते हैं तंत्रिका तंत्र है, तंत्रिका कोशिका है, तो कौन है? न्यूरॉन है। बस इतना जान लीजिए कौन है, न्यूरॉन है। तो न्यूरॉन जो आंसर है वो सही लगाएंगे। और न्यूरॉन जो होता है तंत्रिका तंत्र का ही लघुत्तम संरचना है, छोटा सा हिस्सा है न्यूरॉन। चलिए इसी से आगे संबंधित 65 क्वेश्चन नंबर, मानव शरीर की सबसे लंबी कोशिका कौन सी है? तो लंबी कोशिका एक ही तो है, तंत्रिका तंत्र है। और इसी का छोटा सा हिस्सा पढ़े थे न्यूरॉन, जो कि आप ऊपर पढ़े थे। चलिए 66 क्वेश्चन नंबर का जवाब देंगे। मनुष्य में मेरुदंड से कितनी जोड़ी तंत्रिका निकलती है? मेरुदंड का मतलब स्पाइनल कॉर्ड को बोलते हैं। तो कितनी जोड़ी होती है स्पाइनल कॉर्ड? तो स्पाइनल कॉर्ड जो होते हैं 31 जोड़ी को होते हैं, 31। क्लियर हो गए। 67 की बात करते हैं। 67 है कि श्वसन की क्रिया संपन्न होती है। तो श्वसन की क्रिया जो है संपन्न होती है, कहाँ होती है बता सकते हैं? तो बताइए। तो हम बताएंगे श्वसन की क्रिया माइटोकॉन्ड्रिया में होती है और इससे ज़्यादा सवाल कहीं से नहीं आएगा। तो आंसर करेक्ट है कि श्वसन की क्रिया संपन्न होगी माइटोकॉन्ड्रिया में, आप अच्छे से जान लीजिए। और एक बात और जान लीजिए, अगर एक और ऑप्शन अगर आ जाता जो कि बता देते हैं वो भी श्वसन से ही संबंधित है, जिसे कोशिका द्रव बोलते हैं। कोशिका द्रव उसको इंग्लिश में साइटोप्लाज्मा बोला जाता है। और सबसे बड़ी बात बता दें, साइटोप्लाज्मा जो है शुरुआती प्रक्रिया है। सबसे पहले अगर श्वसन प्रक्रिया संपन्न होने की बात हो तो सबसे पहले शुरुआती प्रक्रिया में साइटोप्लाज्मा ही आता है। दूसरे नंबर पे आपका माइटोकॉन्ड्रिया आता है, जो कि ऑक्सीजन का जो है क्या करता है, परिवहन करता है, करता है ना। तो याद रखिएगा। तो ये अगर साइटोप्लाज्मा भी होता तो वो भी टिक लगाते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया भी लगाते हैं। तो इसलिए एक ऑप्शन इसमें से हटा हुआ है, है ना। क्लियर। 68 क्वेश्चन नंबर है कि मनुष्य में श्वासो श्वासोच्छ्वास बोला जाता है, ठीक है, में बाहर निकली वायु में O2 की मात्रा होती है। O2 मतलब ऑक्सीजन की मात्रा होती है। तो ऑक्सीजन की मात्रा कितनी होती है बता सकते हैं? तो हम बताएंगे, अच्छे से बताएंगे। तो 68 का मतलब कहने का मतलब है कि श्वास जो हम लोग लेते हैं, जो ऑक्सीजन की मात्रा अगर निकलती कितनी है, ये सवाल पूछ रहा है आपसे। तो कितना प्रतिशत होता है? तो 17% मात्रा में निकलती है। यहाँ पे 17 की जगह पे 16% दे देता है, ये ज़रूर ध्यान रखिएगा। तो 16 से 17% अनुमान लगाया गया है, ये ज़रूर ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पे 17% ऑप्शन था, इसलिए टिक लगाना जो है ये सही था। 68 का बी आंसर सही होगा। और कार्बन डाइऑक्साइड पूछे तो CO2 पूछता तो कितना लगाते? 4%। चलिए बता दिए, आगे चलते हैं। 69 क्वेश्चन नंबर है कि मनुष्य एक मिनट में कितना बार सांस लेता है। तो हम बहुत अच्छे से जानते हैं कि मनुष्य एक मिनट में अगर सांस लेने की बात होगी तो 14 से 18 बार होता है, बस इतना ही जान लीजिए।
चलिए सत्तर प्रश्न की बात करते हैं। भोजन का ऊर्जा में परिवर्तन कोशिका मतलब सेल के किस भाग में होता है? अगर मान लीजिए भोजन का जो ऊर्जा का परिवर्तन की बात करेगा तो कौन से कोशिका में होगा? तो हम बहुत सिंपल जवाब, माइटोकॉन्ड्रिया के सिवा और कहाँ होगा? कहीं नहीं होगा, माइटोकॉन्ड्रिया में होगा। और भी ज़्यादा ऑप्शन के हिसाब से यही आंसर सही है, परफेक्ट भी है, आप जानते हैं। सेवेंटी वन क्वेश्चन नंबर है कि हमारी छोड़ी हुई सांस, हमारी छोड़ी हुई मतलब जो सांस हम छोड़ते हैं, छोड़ी हुई सांस की हवा में O2 की मात्रा लगभग कितनी होती है? तो लीजिए अभी जस्ट पढ़ा है कि O2 का अगर बात करें, O2, O2 की अगर बात करें, ये सो CO2 है, O2 नहीं है, सॉरी CO2 बोल रहा था, O2 मैंने बोल दिया, क्षमा चाहते हैं। CO2 है तो CO2 कितना था? चार प्रतिशत मैंने बताया था। और O2 कितना था? तो सत्रह प्रतिशत चाहे सोलह प्रतिशत, तो यहाँ पे सोलह प्रतिशत ये जो है O2 का है और CO2 का चार प्रतिशत है। सेवेंटी टू क्वेश्चन नंबर है कि क्रेब्स चक्र में किसका संश्लेषण होता है? तो क्रेब्स चक्र में अगर बात करें, संश्लेषण की बात करें, तो संश्लेषण जो होता है एटीपी में होता है और आंसर दिया हुआ है ये बुक में, तो ये भी आंसर सही दिया हुआ है, लेकिन परफेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, क्योंकि अगर ऑप्शन नंबर सी नहीं होता तो हम ऑप्शन नंबर बी लगा के चलाते। अब देखिए क्रेब्स चक्र होता क्या है, इसका दूसरा नाम याद है? तो दूसरा नाम होता है साइट्रिक एसिड, एक और नाम होता है ट्राइको कार्बो कार्बोकिल जो है एसिड बोला जाता है। लेकिन अब बताते हैं कि एटीपी क्या करता है, क्रेब्स चक्र में संश्लेषण करता है, एकदम परफेक्ट है। अब ग्लूकोज का क्या काम है कि ग्लूकोज का जो अंत अंत पदार्थ होते हैं, अंत का ग्लूकोज का जो अंत पदार्थ होता है पायरुविक अम्ल, ठीक है, CO2 और जल में बदल देता है, यही काम है ग्लूकोज का, ठीक है। तो ये भी तो संश्लेषण के काम किया, तो ये ऑप्शन अगर ये नहीं रहता तो हम ये ऑप्शन लगा देते, क्योंकि ये ग्लूकोज से ही संबंधित था, ठीक है। तो क्रेब्स चक्र जो है किसका संश्लेषण होगा, तो ऑप्शन नंबर सी लगा दीजिए। तो समझ गए होंगे क्रेब्स चक्र क्या है। तो अगर ऑप्शन नंबर सी रहेगा तो बी आंसर नहीं होगा, इसमें बी आंसर दिया हुआ है तो आपको आपको सी लगा के चलाना है। 73 क्वेश्चन नंबर की बात करते हैं। 73 क्वेश्चन नंबर क्या है कि अनॉक्सी श्वसन का अंतिम उत्पाद होता है, तो कौन सा होता है अंतिम उत्पाद बता सकते हैं तो बताइए। तो हम बताएंगे ऑप्शन नंबर सी लैक्टिक अम्ल होते हैं। अब एक बात मैं बता देता हूँ, लैक्टिक अम्ल हो या इथाइल अल्कोहल हो, ये दोनों में टिक हो जाएगा। लैक्टिक अम्ल को ही इथाइल अल्कोहल में बताया गया है, ये जान लीजिए, और साथ में सी ओ टू हो तो ये आंसर सही होगा। लेकिन यहाँ पे देखिए आपका ऑप्शन नंबर ए देख रहे होंगे सी ओ टू और जल है, ठीक है। तो ये जो है जल अगर नहीं रहता तो सी ओ टू सही हो जाता, लेकिन सी ओ टू नहीं लगाएंगे क्योंकि जल साथ में है। तो ये क्लियर आंसर है कि ऑप्शन नंबर सी जो लगाएंगे वो सही लगाएंगे। तो आप लगाइएगा लैक्टिक अम्ल, लैक्टिक अम्ल के जगह पे हो सकता है इथाइ, इथाइल अल्कोहल लगा दे, मतलब दे देना, तो वो भी सही होगा। चलिए आगे चलते हैं।
74 जो भी कंफ्यूजन होगा, अगर आपको लगता है कि कंफ्यूजन है तो आप कमेंट बॉक्स में करिएगा। और अच्छी बात है और अच्छा लगता है कि आप लोग उस आंसर को डिटेल में आप कमेंट में करते हैं और अच्छी बात है, इसी तरह करते रहें और मैं चाहता हूं कि सबको मदद भी हो। चलिएगा 74 क्वेश्चन नंबर है कि मानव शरीर में यूरिया का निर्माण कहाँ होता है? तो मानव शरीर में अगर यूरिया का निर्माण की बात करें तो मानव शरीर में यूरिया का निर्माण कहाँ होगा? तो हम बताएंगे कहाँ, बताइए। तो यकृत लीवर में होगा और कहाँ होगा? कहाँ होगा? लीवर में होगा। 74 का आंसर का जवाब जो सी लगाएंगे। 75 क्वेश्चन नंबर है कि रक्त की अशुद्धियां किस अंग में जाकर छनती है? अशुद्धियां हो या शुद्धिकरण की बात किया जाए कि शुद्धिकरण कहाँ होता है, तो हम वृक्क में, वृक्क मतलब किडनी में, गुर्दा में, याद रखिएगा गुर्दा को ही, किडनी को ही गुर्दा कहते हैं, गुर्दा को ही वृक्क कहते हैं, ये जान लीजिए। 76 क्वेश्चन नंबर की बात करें, मानव मूत्र का पीला रंग किसके कारण होता है? तो हम जानते हैं यूरोक्रोम के कारण होता है। चलिएगा 77 क्वेश्चन नंबर का जवाब देंगे कि नेफ्रॉन किससे संबंधित है? तो नेफ्रॉन जैसे ही शब्द आए तो हम गुर्दा में टिक लगा देंगे। गुर्दा मतलब वृक्क में, वृक्क मतलब किडनी में, ठीक है। 78 क्वेश्चन नंबर, कृत्रिम गुर्दा निम्नलिखित में से किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो कृत्रिम गुर्दा मतलब किस पे करेगा? तो ये डायलिसिस पे ही करता है ना, कृत्रिम गुर्दा मतलब मानव द्वारा बनाया गया है तो डायलिसिस ही होता है। चलिए 79 क्वेश्चन नंबर, मानव शरीर में यूरिया की अधिकतम मात्रा किसमें पाई जाती है? तो यूरिया की मात्रा अगर पूछे तो मूत्र में पाई जाती है, और कहाँ पाया जाएगा? 79 का आंसर का जवाब जो दिए वो सही दिए, क्या दिए जवाब? चलिए आगे चले। 80 प्रश्न, 80 प्रश्न है, मानव वृक्क अश्मरी में पाए जाने वाला प्रमुख रासायनिक यौगिक है। देखिए मानव वृक्क मतलब मानव की किडनी में पाए जाने वाला प्रमुख रासायनिक यौगिक कौन सा है, बता सकते हैं? तो कैल्शियम ऑक्सलेट बोला जाता है, ऐसे ऑक्सलेट बोला जाता है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर सी जो लगाएंगे वो सही लगाएंगे, कैल्शियम ऑक्सलेट, ऑक्सलेट कर दिया है, ठीक है। 81 क्वेश्चन नंबर का बताइएगा, हेनले का लूप का कार्य संबंधित है। तो हेनले का लूप का जो कार्य है संबंधित है किससे, बता सकते हैं? तो हाँ बता सकते हैं, वो है उत्सर्जन तंत्र से संबंधित है, ये जरूर ध्यान रखिएगा। चलेंगे आगे। 82 क्वेश्चन नंबर 82 है कि निषेचन की क्रिया कहाँ होती है? तो निषेचन की क्रिया जब भी होगी तो ऑप्शन नंबर बी अंडा वाहिनी में होगा निषेचन की क्रिया, है ना। 83 क्वेश्चन नंबर, गर्भाशय में विकसित हो रहे भ्रूण को किस संरचना द्वारा पोषण मिलता है? किसके द्वारा मिलेगा पोषण, बता सकते हैं? तो हम बताते हैं गर्भाशय द्वारा नहीं मिलेगा, ऑप्शन नंबर सी प्लेसेंटा द्वारा मिलता है। किसके द्वारा मिलता है? प्लेसेंटा द्वारा। प्लेसेंटा को नाल बोला जाता है, ठीक है, नाल द्वारा मिलता है। नाल द्वारा मतलब प्लेसेंटा के मतलब के जरिए क्या होता है कि माँ के खून से पोषण मिलता है, ये जान लीजिए।
ठीक है, बच्चे को। 84 क्वेश्चन नंबर की बात करते हैं तो गर्भाशय में मानव भ्रूण किस द्रव में तैरता रहता है? किस द्रव में तैरता रहता है बता सकते हैं? तो हम बता देंगे ऑप्शन नंबर बी और जो है वो सही है। तो इसका पता है, इसको दो ढंग में लिखता है, जैसे देखिए एमनी, एमनियोटिक, ठीक है, एमनियोटिक कर दिया है, यहाँ पे आ मनी याटिक कर दिया है, बस यही दिक्कत है। तो अमनी याटिक कर दिया है, यहाँ पे ए मनी याटिक कर दिया है, तो कोई दिक्कत नहीं है, ये दोनों में से कोई भी देगा तो एक ही है, मतलब इसी का नाम ऐसे कर दिया है। चलिएगा 85 क्वेश्चन नंबर का जवाब देंगे। गर्भाशय में शिशु के विकास की जानकारी हेतु किसका प्रयोग किया जाता है? तो अल्ट्रासाउंड के सिवा और किसी का प्रयोग करेंगे नहीं, अल्ट्रासाउंड के माध्यम से ही पता करते हैं। चलेगा 86 का आंसर का जवाब देंगे टेस्ट ट्यूब शिशु में। तो टेस्ट ट्यूब जो शिशु होते हैं उसका बताइएगा क्या होगा। तो टेस्ट ट्यूब शिशु में जो होता है वो होता है ऑप्शन नंबर बी जो लगाएंगे वो सही लगाएंगे। अंडाणु का निषेचन टेस्ट ट्यूब में और विकास जो है गर्भाशय में होता है। सोचिए निषेचन होगा टेस्ट ट्यूब में और विकास कहाँ होगा? गर्भाशय में, ठीक है, यही है। 87 क्वेश्चन नंबर क्या है कि बच्चों का लिंग निर्धारण किसके गुणसूत्र से होता है? तो ये पिता के गुणसूत्र से होता है और किससे होगा, ठीक है। 88 क्वेश्चन नंबर बताइए। 88 क्वेश्चन नंबर है कि स्त्रियों का नसबंदी को कहा जाता है, तो स्त्रियों के नसबंदी को क्या कहेंगे पता है? ट्यूबेटोमी, ट्यूबेटोमी कहा जाता है, ऐसे ट्यूबेक्टोमी कहा जाता है। 89 क्वेश्चन नंबर है कि पुरुषों की नसबंदी को क्या कहा जाता है? महिला का तो आप जान गए, ट्यूबेक्टोमी कहते हैं। अब पुरुष का तो ऑप्शन नंबर ए जो लगाएंगे वो सही लगाएंगे, वैसे वैसेक्टोमी बोला जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। चलेगा नब्बे प्रश्न। नब्बे प्रश्न है प्रथम परख नली शिशु का नाम था। तो देखिए प्रथम परख नली शिशु का नाम पता है, इसमें आंसर होगा option number D, Louis. Louis Brown पूरा नाम है, याद रखिएगा, ये आंसर सही है, लुइस ब्राउन का नाम आता है। इसमें आंसर दे दिया है इंदिरा, जो कि गलत है। क्वेश्चन नंबर 92 क्या है कि इनमें से कौन जो है अंतःस्रावित ग्रंथि नहीं है? तो अंतःस्रावित ग्रंथि कौन सा नहीं है? तो इस ऑप्शन के हिसाब से आपको तो तीनों ऑप्शन सही है, लेकिन एक ऑप्शन आपका इसमें गलत है जो क्या यकृत। यकृत आपका अंतःस्रावित ग्रंथि नहीं है। अंतःस्रावित ग्रंथि थायराइड है आपका, एड्रीनल है, पिट्यूटरी है, ये सब जो है अंतःस्रावित ग्रंथि है। 93 क्वेश्चन नंबर की बात करें तो मानव शरीर की किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? तो मास्टर ग्रंथि और किसी को नहीं, पीयूष ग्रंथि को ही कहा जाता है, जो कि आप जानते हैं। 94 की बात करें तो मनुष्य में, मनुष्य के शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी है? तो मनुष्य के शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि है और कोई नहीं, पिट्यूटरी है, आप अच्छे से जानते हैं। आगे चलेंगे 95 क्वेश्चन नंबर की बात करें तो पिट्यूटरी ग्रंथि कहाँ स्थित होती है? तो पिट्यूटरी ग्रंथि जो है स्थित होती है मस्तिष्क में होती है, जो कि ऑप्शन नंबर ए लगाएंगे वो सही लगाएंगे। 96 की बात करें तो थायराइड ग्रंथि में थायरॉक्सिन स्रावित करने के लिए उत्तेजित करने वाला अंतःस्रावित हार्मोन्स कौन सा है? तो टी एस एस जो है टी एस एच है, ये आप अच्छे से जानते हैं। आगे चलें कि 97 क्वेश्चन नंबर की बात करें तो वृद्ध हार्मोन्स जो है कहाँ से स्रावित होता है? तो वृद्ध हार्मोन्स जब भी स्रावित होगा तो आप जानते हैं थायराइड को ही कहते हैं। क्या ये सही मैंने बोला? आप करेक्ट करके बताएंगे तो नहीं, ये सही होगा ऑप्शन नंबर डी पिट्यूटरी होता है, आप अच्छे से जानते हैं वृद्ध हार्मोन्स। 98 क्वेश्चन नंबर है कि ऑक्सीटोसिन हार्मोन्स जो है स्रावित करने वाली ग्रंथि है, तो ऑक्सीटोसिन हार्मोन्स स्रावित करने वाली ग्रंथि कौन सी है? तो हम बताएंगे ऑप्शन नंबर ए पीयूष ग्रंथि है, और इससे सवाल बहुत ज़्यादा पूछता है। 99 क्वेश्चन नंबर है कि आयोडीन की कमी से होने वाले रोग जिसे गलगंड बोलते हैं, जिसे गलगंड बोला जाता है, घेंघा जिसे हम बोलते हैं, में किस ग्रंथि की अपवृद्धि होती है? किस ग्रंथि की होती है? तो थायराइड की होगी और किसकी होगी? आप जानते हैं सौवां प्रश्न है और अंतिम प्रश्न है। तो सौवां प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसकी कुसंक्रिय संक्रिय के कारण मानव शरीर में जो है मिक्सीडीमा होता है? तो मिक्सीडीमा जो होता है वो याद रखिएगा और कहीं नहीं होगा। मिक्सीडीमा जब भी जुड़ता है तो वो जुड़ा होता है ऑप्शन नंबर डी अवटुक ग्रंथि से जुड़ा होता है, जो कि ऑप्शन नंबर डी। पहला सवाल आप देखिए, पिनियल ग्रंथि कहाँ स्थित होती है? तो पिनियल ग्रंथि अगर आपसे पूछेगा तो क्या बताइएगा, आंसर का जवाब दीजिए। तो पिनियल ग्रंथि जब भी स्थित होते हैं मस्तिष्क में होते हैं, ये आप जानते हैं, ये भी मध्य भाग में होता है, उसका बाद में जानकारी देंगे। आगे चलते एक सौ दोवां क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में कौन सी अंतःस्रावित ग्रंथि पीयूष ग्रंथि से स्वतंत्र कार्य कर सकती है? तो और कोई नहीं, ऑप्शन नंबर डी जो लगाएंगे परावटु, वो सही लगाएंगे, क्योंकि 102 का आंसर का डी जो लगाएंगे वो सही लगाएंगे। 103 प्रश्न है कि मनुष्य में सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी होती है? तो मनुष्य की सबसे बड़ी, अगर मनुष्य में अगर सबसे बड़ी ग्रंथि पूछे तो यकृत के सिवा और किसी को मत टिक लगाइएगा, यकृत मतलब लीवर। अब चलिए 104 प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि जो है आंसू स्रावित करती है? कौन सी ग्रंथि ऐसा है बताइए जो कि आंसू जो है स्रावित करती है, मतलब आंख से आंसू जो गिरता है उसका स्रावित करती है, तो कौन से ग्रंथि है बताएंगे। 104वां प्रश्न का जवाब देंगे, जो ऑप्शन नंबर ए देंगे वो सही देंगे, लैक्रिमल होता है। ठीक है, 105वां प्रश्न बताइएगा। 105वां प्रश्न है मादा जनन हार्मोन्स। मादा जनन मतलब महिलाओं की बात हो रही है, मादा जनन, जनन हार्मोन्स कौन सा है बता सकते हैं, बताइएगा जरूर। तो देखिए मादा जनन हार्मोन्स की अगर बात करें तो ये ऑप्शन नंबर डी होगा, प्रोजेस्ट्रॉन, प्रोजेस्ट्रॉन, एस्ट्रोजेन और रिलैक्सिन, रिलैक्शन, ठीक है, रिलैक्शन बोला जाता है या रिलैक्सिन बोल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, रिलैक्सिन ये हो गए। चलिएगा 106 प्रश्न की बात करते हैं, नर लैंगिक हार्मोन्स है, तो नर लैंगिक हार्मोन्स जो है कौन सा है? नर मतलब हम लोग, मतलब मेल लोग, बताइएगा।
बताएंगे। 106 प्रश्न की बात करते हैं तो ऑप्शन नंबर सी याद रखिएगा, टेस्टोस्टेरोन होता है, ये जरूर ध्यान रखेंगे, ये नर में होते हैं और ये मादा में हार्मोन्स, तो आप तीनों याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। सातवां प्रश्न, सातवां प्रश्न है कौन सा हार्मोन्स जो है लड़ो उड़ो हार्मोन्स कहलाता है? कौन सा हार्मोन्स कहलाएगा लड़ो उड़ो हार्मोन्स? बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ऑप्शन नंबर बी एंड्री एंड्रीनेलिन याद रखेंगे, ये हार्मोन्स जो है लड़ो उड़ो हार्मोन्स कहलाता है। 108वां प्रश्न है रक्तदाब का नियंत्रण कौन करता है? बताइए। अधिवृक्क करता है। और mock test करवा रहा हूं, थोड़ी डिटेल दे रहा हूं। 109 क्वेश्चन, जीवन रक्षक हार्मोन्स किस ग्रंथ से स्रावित होते हैं? तो जीवन रक्षक हार्मोन्स जो है किस ग्रंथ से स्रावित होता है? एड्रीनल, एड्रीनल याद रखिएगा। 110 प्रश्न, मानव शरीर की कौन सी ग्रंथि एक साथ अंतःस्रावित तथा बाह्यस्रावित जो है दोनों ही तरह कार्य करती है? बताइए, मतलब आंतरिक रूप से भी करती है और बाहरी रूप से भी करती है, तो कौन सी ऐसी ग्रंथि है भाई बताइएगा। तो ऑप्शन नंबर ए अग्नाशय, पेनक्रियाज, है ना। चलिए एक सौ ग्यारहवां प्रश्न, इंसुलिन है एक प्रकार का, इंसुलिन जो है एक प्रकार का क्या है बताइएगा? हार्मोन्स है। चलिएगा एक सौ बारहवां प्रश्न है, कौन सी ग्रंथि जो है इंसुलिन जो है निस्सारण के लिए उत्तरदायी है? निस्सारण के लिए उत्तरदायी है, बताइएगा। एक सौ बारहवां प्रश्न का जवाब देंगे। तो ऑप्शन नंबर डी अग्नाशय, पेनक्रियाज। एक सौ तेरहवां प्रश्न है, इंसुलिन की खोज किसने की बताइए। तो ऑप्शन नंबर बी वेंटिंग व वेस्ट ने की। एक सौ चौदहवां प्रश्न क्या है कि लैंगरहेंस की जो है द्वीपिकाएं जो इंसुलिन का स्राव करते हैं स्थित होते हैं, कहाँ स्थित होते हैं बताइएगा। अग्नाशय में होते हैं, पेनक्रियाज में होते हैं। चलिएगा एक सौ पंद्रहवां प्रश्न, मनुष्य के शरीर में पेशियों की कुल संख्या कितनी होती है बताइएगा। ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, छह सौ उनचालीस होते हैं, ये जरूर ध्यान रखिएगा। मनुष्य के शरीर में, मनुष्य के शरीर की सर्वाधिक शक्तिशाली पेशी कौन सी है बताइएगा। सी जबड़ा, है ना, जबड़ा सबसे मजबूत है कि नहीं। चलिए एक सौ सत्रहवां प्रश्न, निम्नलिखित में किस किसकी पेशियों में स्वस्पंदन का जो है गुण पाया जाता है? कौन सी पेशियों में?
ऑप्शन नंबर ए, हृदय में। स्पंदन होता है ना, धड़कता है ना। एक सौ अठारहवां प्रश्न, किस अम्ल के मांसपेशियों में जमा होने के कारण मनुष्य को थकान महसूस होती है? बताइएगा, जो थकान हम लोग को महसूस होता है कौन सा अम्ल के कारण, बता सकते हैं? ऑप्शन नंबर ए, लैक्टिक अम्ल के कारण। एक सौ उन्नीसवां प्रश्न, नेत्रदान में आंख का कौन सा भाग प्रयुक्त किया जाता है? कॉर्निया। नेत्रदान करते हैं यही ना। नेत्र में प्रवेश करने वाले प्रकाश की मात्रा का नियंत्रण निम्न में से किस अंग द्वारा किया जाता है? मतलब आंख में जो किरण, जो प्रका, जो किरण जाती है वो बताइए कंट्रोल करता है, नियंत्रित करता है, किसके कारण होता है, नेत्र के कौन से भाग से होता है? ऑप्शन नंबर डी, आईरिस के कारण। चलिए एक सौ इक्कीसवां प्रश्न, आंखों के किस भाग पर वस्तु का प्रतिबिंब बनता है? किस पे बनेगा? रेटिना पे बनेगा। क्या मैंने सही बोला? एकदम सही बोला। चलिए एक सौ बाईसवां प्रश्न बताइए, त्वचा का रंग किसके कारण होता है? त्वचा का रंग जो है किसके कारण होता है? ऑप्शन नंबर डी, मेलानिन के कारण होता है। एक सौ तेईसवां प्रश्न है, मनुष्य में त्वचा किस स्थान पर सबसे अधिक मोटी होती है? बताइएगा। मनुष्य में अगर त्वचा पूछे कि किस स्थान पर सबसे अधिक मोटी होती है, वो जवाब दीजिए। तो ऑप्शन नंबर ए, तलुए पर। कहाँ पे? तलुए पर। एक सौ चौबीसवां प्रश्न बताइए, मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन है? मानव शरीर का सबसे बड़ा अंग कौन है? ऑप्शन नंबर सी, चमड़ा। एक सौ पच्चीसवां प्रश्न है, त्वचा की ऊपरी सतह कहलाती है। त्वचा की ऊपरी सतह क्या कहलाती है? ऑप्शन नंबर ए, याद रखिएगा, एपिडर्मी, एपिडर्मिस कहलाता है, एपिडर्मिस कहलाता है। एक सौ छब्बीसवां प्रश्न, कैसे रुख जंतु के शरीर का सर्वाधिक कठोर भाग होता है? कौन सा होता है? ऑप्शन नंबर सी, इनेमिल। एक सौ सत्ताईसवां प्रश्न, मानव शरीर का कौन सा अंग जो है पुनरु पुनरुद्भवन को प्रदर्शित करता है? पुनरुद्भवन मतलब फिर से बन सकता है, वो अगर खराब हो रहा है तो ठीक भी हो सकता है, तो वो इस ऑप्शन के हिसाब से ऑप्शन नंबर डी यकृत जो है ठीक हो सकता है। याद रखिएगा कि किसी प्राणी के शरीर के, मतलब किसी प्राणी के शरीर के ये मिट चुकी, ये क्वेश्चन का सॉरी मिट गया है, समझ में क्लियर ही नहीं है तो गलत तो नहीं कर सकते, जल के अनुमान से नहीं लगा सकते, तो इसको छोड़ दीजिए। चलिए एक सौ उनतीसवां प्रश्न है, मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका होती है। तो मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका कौन सी होती है बता सकते हैं? तो स्नायु कोशिका होती है, जो कि तंत्रिका तंत्र कहलाता है, कहलाता है कि नहीं, उसी को कहते हैं। तो ये ऑप्शन नंबर ए होगा। एक सौ उनतीसवां प्रश्न का आंसर का जवाब जो देंगे वो सही देंगे। एक सौ उनतीसवां प्रश्न का क्या दिया आप? चलिए सही है। एक सौ तीस प्रश्न है, मानव शरीर में अनिवार्य एनिमो अम्ल की संख्या होती है, बताइएगा कितनी होती है, बताएंगे फटाफट बताएंगे। ऑप्शन नंबर बी बीस होती है। इकतीसवां प्रश्न, एक सौ इकतीसवां प्रश्न है कि मानव शरीर का सामान्य तापमान होता है, तो इस ऑप्शन के हिसाब से तो आपको डिग्री सेल्सियस में बताना है। फॉरेनहाइट पे होता ना तो nine eight point six degree Fahrenheit लगा देते, लेकिन यहाँ तो दिए नहीं है, सेल्सियस में पूछ रहा है, तो रियल जो होता है सैंतीस डिग्री सेल्सियस होता है। अब इसमें तो सैंतीस डिग्री सेल्सियस नहीं है, लेकिन हाँ हम टिक कैसे लगाएंगे, तो देखिए छत्तीस दशमलव नौ है, नौ है मतलब सैंतीस के बराबर है, तो यही आंसर होगा, तो छत्तीस दशमलव नौ डिग्री सेल्सियस होगा। चलिए एक सौ बत्तीसवां प्रश्न है, महिला के मानव मस्तिष्क लगभग कितने ग्राम का होता है? महिला का आपसे पूछ रहा है कि महिला का मानव मस्तिष्क लगभग कितने ग्राम का होता है, बताइए, बता सकते हैं तो बताइए, चलिए फटाफट। तेरह सौ पचास से चौदह सौ पचास माना जाता है किसका, बताएंगे? हम लोग का, मानव का। आप याद रखिएगा कि इस ऑप्शन के हिसाब से अगर देखा जाए तो करेक्ट आंसर तो आपका ए होगा, क्योंकि महिलाओं का तेरह सौ पचास बताया गया है, अब पुरुषों का इस, इस क्वेश्चन के अनुसार चौदह सौ पचास बताया गया है, लेकिन करेक्ट आंसर जो होता है इसका बारह सौ बयालीस ग्राम होता है, ये ज़रूर ध्यान रखिएगा, नहीं तो कहीं कहीं बारह सौ पैंसठ देता है, और ये करेक्ट है, ठीक है, बारह सौ पैंसठ जो है करेक्ट है, नहीं तो बारह सौ आप याद रखिए बयालीस जो है करेक्ट है। लेकिन इस ऑप्शन के हिसाब से देखिए ग्यारह सौ है तो ये नहीं होगा, पंद्रह सौ है ज़्यादा है, चौदह सौ पचास हो गया, मतलब चौदह सौ से लेकर चौदह सौ पचास होता है, ये हो जाता है हम लोग मानव का हो जाता है। अब इसमें ऑप्शन अब बचा तो महिलाओं का तेरह सौ पचास कर दिए, क्योंकि मैं अनुमान लगाइए कि पुरुष से कम होता है महिलाओं का मस्तिष्क का वजन, तो आप अनुमान लगाइए कि पुरुषों का ज़्यादा होगा तो महिला का, तो इस ऑप्शन के हिसाब से तो यही आंसर होगा, क्लियर हो गया। चलिएगा एक सौ तैंतीसवां प्रश्न है, एक रासायनिक पदार्थ जो रक्त का थक्का बनाता है वो कहलाता है, क्या कहलाता है?
ऑप्शन नंबर ए फिलोक्विनोस, बताइएगा फिलोक्विनोस कहलाता है। और इसका एक और नाम बताइए, और कौन से विटामिन में होता है जो कि रक्त का थक्का बनाता है, बताइएगा ज़रूर, ये पढ़ा चुका हूँ इसलिए पूछ रहा हूँ। निम्नलिखित में कौन सी मानव हार्मोन्स में आयोडीन मिश्रित होता है? कौन से मतलब मानव हार्मोन्स में आयोडीन मिश्रित होता है? तो थायरॉक्सिन का नाम सुने होंगे, यही आंसर परफेक्ट है आपका। चलिए आगे चलेंगे। एक सौ पैंतीसवां प्रश्न है कि ईईजी क्या है? ईईजी का प्रयोग किसकी गतिविधि दर्ज करने के लिए किया जाता है? तो किसकी गतिविधि दर्ज करने के लिए की जाती है? तो ऑप्शन नंबर डी मांसपेशियों की गतिविधि दर्ज करने के लिए की जाती है। एक सौ छत्तीस प्रश्न है कि मानव के श्वेत कणों मतलब डब्ल्यूबीसी का व्यास होता है लगभग कितना होता है? तो ऑप्शन नंबर ए zero point zero zero seven M M होता है। एक सौ सैंतीसवां प्रश्न है, मानव में शरीर के निम्नलिखित भागों में से किस एक में शुक्राणु मतलब शुक्राणु मतलब डिम्ब, शुक्राणु डिम्ब का निषेचित मतलब फर्टिलाइज जो होते हैं, फर्टिलाइजेशन कहते हैं जिसे फर्टिलाइज कहते हैं, निषेचित करता है तो वो क्या कहलाता है? तो ऑप्शन नंबर बी डिम्ब वाहिनी, याद रखिएगा नली कहलाता है। एक सौ अड़तीसवां प्रश्न और लास्ट प्रश्न है कि मानव मस्तिष्क के निम्नलिखित भागों में से कौन सा एक निगरण और उल्टी का नियम नियमन केंद्र होता है? उल्टी जो होता है, वोमिटिंग जो होता है, उसका नियमन केंद्र होता है, कौन होता है बताइएगा? तो ऑप्शन नंबर सी मेडुला, इसे नाम ही है मेडुला ओबलांगेटा, मेडुला ओबलांगेटा। चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं। जय हिंद, जय भारत।